चलो यार, हम लोग अपने DSA के कोर्स में आगे बढ़ते हैं। और यार हमने अपनी पिछली वीडियो में देख लिया था arrays क्या होते हैं और arrays के बारे में सारी चीज़ें, इवन इंटरनल वर्किंग भी मैंने आपको समझा दी थी कि भैया इंटरनली कैसे एरे काम करता है। लेकिन यार भाई प्रैक्टिस के बिना कुछ कहाँ होने वाला है अगर आप DSA सीख रहे हो, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम, और अगर आप इंटरव्यू के लिए जाने वाले हो फ्यूचर के अंदर तो प्रैक्टिस के बिना क्या हो सकता है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या करते हैं, इस वीडियो के अंदर हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चन करते हैं, दस टेन क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं टेन क्वेश्चन को। एंड एक काम करते हैं, सब लोग करिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और यार अगर आपने ये पूरी प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं एक्सेस नहीं की तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ये प्लेलिस्ट एक बार देखिए, तो बहुत तगड़ी प्लेलिस्ट या बहुत तगड़ी सीरीज़ मैंने बनाई है। आप एक बार जाइए देखिए, नीचे इस वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस पूरे प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगी और साथ ही साथ में आपको गिटहब की रिपोजिटरी मिल जाएगी जहाँ पे आपको Source Code, notes सब चीज़ मिल जाएंगे। ये पूरे नोट्स मैंने यहाँ पे बना रखे हैं, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सब चीज़ आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ में अटेंडेंस मार्क करने के लिए आप अपना नाम और आप कहाँ से हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिए। अपने फ्रेंड्स के बीच में ज़रूर शेयर करिए, अगर कॉलेज में है या फिर तैयारी कर रहे हैं तो ये पूरी प्लेलिस्ट ज़रूर शेयर करिए भाई, एक बार पढ़ेंगे मज़ा आ जाएगा। चलो भाई अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलो भाई तो एक एक क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ पहले, फिर मैं अप्रोच बताऊंगा, पूरा एक्सप्लेन करूंगा कैसे सॉल्व करना है, फिर मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। आपको बस यहाँ पे दिमाग खोलना है और ये चीज़ समझनी है कि सर कैसे सॉल्व कर रही हैं, मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ, मेरा क्या अप्रोच हो रहा है, कैसे मैं सोच रहा हूँ, फिर आपको क्वेश्चन को सोचना है, ठीक है। साथ ही साथ में मैं क्या करूँगा, अगर इस वीडियो के अंदर टाइम मिलेगा तो एरे एरे ए डी टी बनाऊंगा, एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप, जिससे कॉमन ऑपरेशंस को हम लोग एक क्लास के अंदर डालेंगे, तो वो सब चीज़ बात की बात है। लेकिन हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं, let's do the first question. तो पहला क्वेश्चन हमारा होने वाला है, यस ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है। एंड पहला क्वेश्चन क्या कहता है, पहला क्वेश्चन कहता है find the largest element in an array. अब इस क्वेश्चन को पहले समझ लेते हैं। तो हमारे पास एक एरे है, सपोज let's see, इधर बहुत सारी एरे मैंने ऊपर बनाई थी, क्या एक एरे मुझे मिल सकती है यहाँ से? यस, चलो इसी का एग्जांपल ले लेते हैं। यस, हमारे पास एक एरे है एंड इस एरे के अंदर बहुत सारा डेटा रखा हुआ, ठीक है। इस एरे के अंदर बहुत सारा डेटा हो सकता है, एक दो हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पाँच हो सकता है। आ, हमें क्या करना है, इसमें से सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट को निकालना है, ठीक है। मतलब 90 अगर सबसे बड़ा है तो 90 को फेच करना है। अगर हो सकता है इस पूरे एरे के अंदर 20 बड़ा है तो 20 को फेच करना है, ठीक है। अगर 50 बड़ा है तो 50 को फेच करना है। That means इस एरे का लार्जेस्ट लार लार्जेस्ट एलिमेंट क्या होगा, एलिमेंट क्या होगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये हमें निकालना है। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल हमें लूप आता है, सबसे पहले एक एरे बना लेंगे। अप्रोच यही होगी कि हम एक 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 एलिमेंट को फेच करेंगे बारी बारी से। मतलब कहने का मतलब लार्जेस्ट को फेच करने के लिए हम सबसे पहले 90 को फेच करेंगे बाहर। 90 जब एक बार आ जाएगा बाहर तो हम चेक करेंगे, या एक काम करेंगे, हाँ ऑब्वियस बात एलिमेंट्स तो निकालेंगे निकालेंगे, लेकिन हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल ले लेंगे लार्जेस्ट या large element, large element, large element. और हमारा एलिमेंट, हमारा अप्रोच ऐसा होगा कि हम पहले वाले एलिमेंट को क्या करते हैं, लार्ज बना देते हैं, ठीक है। सो मैं क्या करूँगा, ये वाला डेटा इस वाले को मैं लार्ज बना दूंगा, ठीक है। दैट मीन्स इस वाले में आ जाएगा, हाँ 90 आ जाएगा। मैं, मैं ऐसा करता हूँ, मैंने अज्यूम कर लिया कि भाई पहला वाला एलिमेंट है वो एकदम लार्ज वाला एलिमेंट है। अब मैं लूप को क्या करूँगा, लूप को मैं यहाँ से शुरू करूँगा, यहाँ से 80 से, क्योंकि पहला तो हमारा लार्ज ऑलरेडी हो गया, तो मैं एक एक एलिमेंट निकालूंगा। दैट मीन्स पहले हम 80 को फेच करेंगे बाहर और 80 आ जाएगा, फिर 80 को हम कंपेयर करेंगे, 80 को हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे अपने 90 से। अब देखेंगे कि लार्ज वाला बड़ा है कि जो हमने निकाला वो बड़ा है। अगर जो हमने निकाला है वो बड़ा है, ये वाला 80 बड़ा है, दैट मीन्स जो हमने वैल्यू निकाल ली वो बड़ा है, इसका मतलब लार्ज वाला छोटा हो गया, तो हम सिंपली रिप्लेस कर देंगे इस 80 को उठा के आगे 90 के अंदर, मतलब लार्जेस्ट के अंदर रिप्लेस कर देंगे। सो हम लार्जेस्ट में चेंज कर देंगे इफ द कंडीशन सेटिस्फाइड। हम क्या करेंगे, चेक करेंगे इफ जो हमने वैल्यू निकाली है, निकाली सपोज 80 है, या जो हमारा लार्ज है, लार्ज, लार्ज है वो लार्ज छोटा हो गया, वो लार्ज छोटा हो गया, हमारे जो एलिमेंट हमने निकाला है फेच किया है, तो सपोज एरे या marks of, marks of I, I मान लो आई का लूप चल रहा है, अगर ऐसा हुआ तो हम क्या करेंगे, हम लार्जेस्ट में लार्ज या लार्जेस्ट एलिमेंट में हम अपना मार्क्स ऑफ आई को पुट कर देंगे। सिंपल ये अप्रोच होने वाला। अब ये लूप चलता जाएगा और यही प्रोसेस पूरा फॉलो होता जाएगा सबके लिए। कहने का मतलब हर एलिमेंट आता जाएगा, 10 आएगा, फिर चेक होगा लार्जेस्ट से वो छोटा है कि बड़ा है, अगर बड़ा है तो लार्जेस्ट में 10 आ जाएगा, 20 आ जाएगा एक बार, फिर 20 में भी चेक होगा, 50, 50 भी चेक होगा, 75, 75 चेक होगा। ऐसे जब पूरा लूप कंटिन्यू हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा, तो हमें पता चल जाएगा हाँ जो लार्जेस्ट में वैल्यू है वही हमारी सबसे लार्जेस्ट वैल्यू। आई थिंक आपको समझ में आएगा होगा, अगर नहीं आया तो इसको थोड़ा सा और मैं आसान करता हूँ। लेट सपोज हमारे पास एक टोकरी है, ठीक है, लेट सपोज हमारे पास एक टोकरी है या एक बकेट है, इसको बकेट मान लो, आपको जो मानना है वो मान लो, ठीक है। तो मैं थोड़ा बनाने की कोशिश करता हूँ। यस, ये हमारी बकेट है और मैंने स्टार्टिंग वाली वैल्यू को इस बकेट में डाल दिया। अब इस बकेट में 90 रखा है। अब मैं क्या करूँगा, इस बकेट में सबसे बड़ी वैल्यू लाने के लिए मैं सब 80 निकालूंगा, 80 को चेक करूंगा इस बकेट के वैल्यू से। अगर बकेट की वैल्यू छोटी मिल गई या हमने जो वैल्यू निकाली 80 वो इस बकेट से बड़ी हो गई, इसका मतलब ये अब छोटा हो चुका, तो हम इसको हटाएंगे और यहाँ पे हम 80 डाल देंगे। फिर 10 निकालेंगे, 10 को चेक करेंगे 80 से, अगर 10 बड़ा हो गया इस 80 से तो हम इसको रिप्लेस करके अस-, 10 कर देंगे, लेकिन अभी फिलहाल बड़ा नहीं तो हम छोड़ देंगे, 80 ही हमारा बड़ा है। फिर 20 को चेक करेंगे, फिर 50 से चेक करेंगे, 75 से चेक करेंगे, ऐसे करके चेक करते जाएंगे। फाइनली लास्ट में इस बकेट के पास, इस टोकरी के पास लार्जेस्ट वैल्यू आ जाएगी। इसको थोड़ा प्रैक्टिकल करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ और आपको बहुत सारी चीज़ें आपको समझाने वाला हूँ। तो हम चलते हैं यहाँ पे एंड हम यहाँ पे प्रैक्टिस बनाते जाएँगे, हम यहाँ पे बनाते जाएँगे, एक प्रोग्राम बनाएँगे one underscore largest largest elements dot Java ठीक है? और क्लास का नाम थोड़ा सा चेंज होगा सो यस लार्जेस्ट एलिमेंट ठीक है? तो perfect largest element I think one हट गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो हम यहाँ बनाएँगे main method and main method में हम लोग को एक एरे बनानी है। सो let me create सबसे पहले स्टैटिक एरे बना लेते हैं, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, डायनेमिक एरे भी मैं इनपुट करना सिखाऊँगा आपको, ठीक है? तो एक एरे इंटीजर की बनाते हैं, लेट्स टेक एरे, एक एरे बना लेते हैं न्यू इंटीजर, ठीक है? हमें एलिमेंट सपोज स्टार्टिंग में पता है तो हम डायरेक्टली इनिशियलाइज करेंगे, एरे में कुछ वैल्यूज ले लेते हैं, ठीक है? तो हमने कुछ ऐसा ले लिया है, इंटीजर ए आर में हमारी ये सारी वैल्यूज आ गई, ये हमारी एक एरे बन चुकी है जिसके अंदर इतने एलिमेंट्स हैं। इसमें से हमें लास्ट लार्जेस्ट फाइंड आउट करना है, ठीक है? अच्छा एक चीज़ और बता दूं, शायद पिछले वीडियो में नहीं बताया तो इस वीडियो में सीख लो। ये जो स्क्वायर ब्रैकेट है इसको हम पहले भी रख सकते हैं, बाद में भी रख सकते हैं, मतलब हम ऐसे भी कर सकते थे, ठीक है? आप ऐसे भी रख सकते हो, इवन आप ऐसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, जैसा आपको रखना वैसा कर सकते हो, ठीक है? तो हमारे पास एक एरे आ चुकी है। अब इस एरे में हमें लॉजिक लगाना है, तो सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है लॉजिक लिखने का कि आप लॉजिक को अलग रखो, ठीक है? हमेशा लॉजिक को आप जहां आपका मेन मेथड है या फिर जहां आप काम कर रहे हो वहां मत रखो, जिससे कि आप लॉजिक को रीयूज़ कर सको। तो इसलिए हम लॉजिक को यहाँ पे लिख सकते थे, यहाँ पे हम लोग लॉजिक को लिख सकते थे, बट मैं यहाँ पे लॉजिक नहीं लिखूंगा। पता क्यों? क्योंकि हमको लॉजिक को रीयूज़ करना होगा, तो हम यहाँ पे लॉजिक लिखेंगे तो रीयूज़ नहीं कर पाएंगे, दोबारा से हमें लिखना पड़ेगा। सो इसीलिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक मेथड बनाऊंगा, स्टैटिक मेथड बनाऊंगा, पब्लिक वॉइड और फाइंड लार्जेस्ट एलिमेंट, ठीक है? अनवाइड क्या, यहाँ पे आप इंटीजर कर दो क्योंकि ये फाइंड करके रिटर्न कर देगा, ठीक है? ये रिटर्न कर देगा एलिमेंट को। तो ये जो फाइंड लार्जेस्ट नंबर एक मेथड है वो एक एरे ले रहा है A R R. That means हम जब ये कॉल करेंगे, यहाँ पे देखो, जब हम फाइंड लार्जेस्ट एलिमेंट को कॉल करेंगे तो अपनी एरे यहाँ पे पास कर देंगे। ऐसा में अपने एलिमेंट अपनी एरे यहाँ पे पास कर देंगे। लेकिन मेन मेथड के अंदर दूसरे मेथड को डायरेक्टली कॉल करने के लिए जावा का एक रूल है, आपको जावा आती होगी कि आपको स्टैटिक बनाना होगा, तभी आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हो इसको। अगर स्टैटिक नहीं तो आपको ऑब्जेक्ट की जरूरत होगी, इतनी तो जावा भाई आपको आती होगी, ठीक है। सो अब हमारा जो एरे है ये ए आर आर वो यहाँ पास कर दिया और ये जाके यहाँ पे आ जाएगा। That means अगर मैं यहाँ पे एरे को एक्सेस करना चाहता हूँ, एरे को एक्सेस करना चाहता हूँ, सो हमें इस ए आर आर वाले वेरिएबल को यूज़ करना पड़ेगा। या हमारे पास अगर एरे इस तरह से है तो इस ए एरे नाम के वेरिएबल को यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे सेम एरे को एक्सेस करने के लिए। इतना I think समझ गए होगे, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग एग्जैक्टली वैसे करते हैं, हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं लार्जेस्ट लार्जेस्ट एलिमेंट, और मैं पहली वैल्यू को ही लार्जेस्ट बना दूंगा, ठीक है। आप मिनिमम ले सकते हो, अलग-अलग वेरिएबल्स अलग-अलग ले सकते हो, तो मैं कहूँगा पहली वैल्यू that means zero पे आएगी, तो इसी को हम लार्जेस्ट बना देंगे। फिर मैं चेक करूँगा, लूप चलाऊंगा for integer I equal to zero. Zero इसलिए चला रहा हूँ कि क्योंकि भाई हम चाहते हैं कि एक एक एलिमेंट हमारे पास आए, तो हम इंडेक्स की सहायता लेंगे, जीरो से चलेंगे एरे की जितनी साइज है। तो कहूँगा ठीक है I is less than, array की साइज कैसे निकाल सकते हैं आपको पता होगा, लेंथ से, और I plus plus, I plus plus. तो सिंपल सा हमारे पास एक लूप आ गया। ये क्या कर रहा है, ये लूप जीरो से स्टार्ट होगा एंड एरे डॉट लेंथ जाएगा। एरे डॉट लेंथ मतलब सपोज एरे की साइज पाँच है, तो ये आई is less than पाँच मतलब चार तक ही चलेगा, क्योंकि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है और एक कम तक जाती है। ये सब चीज़ मैं आपको समझा चुका हूँ पहले की वीडियोस के अंदर। फिर मैं यहाँ पे चेक करूँगा इफ अगर, अगर एरे ऑफ एरे की जो आई की वैल्यू भी आपने निकाली है वो कहीं गलती से बड़ी तो नहीं होगी आपके लार्जेस्ट एलिमेंट से, लार्जेस्ट, लार्जेस्ट एलिमेंट से। अगर ऐसी हो गई है that means ये वैल्यू बड़ी है और हमारी लार्जेस्ट वाली छोटी है, तो मैं क्या करूँगा लार्जेस्ट एलिमेंट में एरे ऑफ आई डाल दूंगा। बस यही लॉजिक था, लार्जेस्ट एलिमेंट में एरे ऑफ आई डाल दूंगा। और एक ट्रिक और बताता हूँ, एक चीज़ और बताता हूँ, it's not trick but हाँ पता है, जब भी आपके इफ के अंदर सिंगल ब्रैकेट हो, सिंगल स्टेटमेंट हो, तो आप इस ब्रैकेट को, ये ब्रैकेट ऑप्शनल होता है तो उसको आप हटा भी सकते हो, थोड़ा सा कोड आपका और क्लीन लगेगा, कोड आपका और क्लीन लगेगा। So I think there is, हाँ हम एक ब्रैकेट और रिमूव कर देंगे क्योंकि फॉर हमारा यहाँ से खत्म होगा, यहाँ खत्म होगा और फंक्शन हमारा यहाँ खत्म होगा, ठीक है, यस, ठीक है, समझ गए मेरी बात। अब हमारे पास जो लार्जेस्ट वैल्यू होगी that value is actually largest, मतलब इसके अंदर जो वैल्यू होगी हमारी लार्जेस्ट वैल्यू होगी, तो हम रिटर्न करेंगे अपनी लार्जेस्ट वैल्यू को, एज सिंपल एज that, ठीक है। आप देखो यहाँ पे हमारे पास ये मेथड डन है, ये मेथड को हम अपना एक एरे देंगे, ये हमें लार्जेस्ट वैल्यू रिटर्न कर देगा। I think public का पी हट गया क्या, यस, ठीक है। अब हम इस मेथड को कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे देखो फाइंड लार्जेस्ट और अपने हमने अपना एरे पास कर दिया, ये हमें लार्जेस्ट वैल्यू दे देगा, तो इंटीजर लार्जेस्ट वैल्यू एंड हम एस आउट कर देंगे लार्जेस्ट वैल्यू और अपनी लार्जेस्ट वैल्यू, तो जो भी लार्जेस्ट वैल्यू वो हमें मिल जाएगी इस एरे के अंदर। अब इससे फ़ायदा पता क्या हुआ, इसको थोड़ा सा मैं इकट्ठा कर लूँ फिर मैं आपको बताता हूँ। इसके गाइस इससे फ़ायदा यही हुआ हमारा कि ये जो फंक्शन बन गया, this function is actually find the largest of an array या इन एन एरे। अब इसको हम रीयूज़ कर सकते हैं, ये मेथड जो है इस मेथड को हम रीयूज़ कर सकते हैं बार बार, दस जगह, च-, दस जगह, पाँच जगह, जहाँ भी हमें लार्जेस्ट फाइंड करना, we can clearly use this method. अब इसको रन करते हैं, देखते हैं कि भैया बीस, पैंतालीस, तेईस, ग्यारह, सर-, अ, सड़सठ में कौन सा बड़ा है, तो आउटपुट हमारा सड़सठ आना चाहिए। सो लेट्स यूज़ दैट। हम यहाँ पे आते हैं, just compile Java C largest element dot Java and largest element, enter करेंगे। सो आप देखोगे लार्जेस्ट वैल्यू इज सिक्सटी सेवन। वाओ, तो ये एरे भी फिक्स है, मतलब ये हमने स्टैटिकली बना दिया था। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको डायनेमिकली भी ले सकते हैं with the help of Java. कैसे, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, we don't know the size of the array, तो हम यहाँ पे, या we don't know the exact elements of an array, तो हम यहाँ पे एक एरे बनाएंगे of size, something like size variable. अभी साइज वेरिएबल हमारे पास है नहीं, तो हम क्या कर सकते हैं, हम लोग साइज वेरिएबल एक यूज़र से इनपुट करा सकते हैं। कैसे, हम यहाँ पे लिखेंगे एस आउट, लिखेंगे enter the size of array, कितनी आप साइज लेना चाह रहे हो कि, देन हम इंटीजर साइज एंड इसके अंदर हमें वैल्यू लेनी है यूज़र से, वैल्यू लेनी है यूज़र से। तो कैसे लेंगे, हमारे पास बहुत सारे तरीके होते हैं यूज़र से वैल्यू लेने के लिए कंसोल के थ्रू। इस आर्ग्स का भी यूज़ कर सकते हैं, ये भी हमारी एक कमांड लाइन आर्गुमेंट होती है तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं। बट हमारे पास एक स्टैंडर्ड क्लास है जिसका नाम है स्कैनर, उस स्कैनर क्लास का यूज़ कर सकते हैं। In order to use the scanner हमें ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा उसका, स्कैनर का। स्कैनर, ये देखो स्कैनर क्लास है जो कि जावा डॉट यूटिल से आ रहा है, तो स्कैनर लिखेंगे, स्कैनर लिखेंगे, न्यू स्कैनर लिखेंगे। इनपुट कहाँ से लेना है, सिस्टम डॉट इन से इनपुट लेना है, सो यस, ठीक है। तो स्कैनर का सा-, स्कैनर की सहायता हम लोग ले सकते हैं, स्कैनर डॉट नेक्स्ट इंट। ये नेक्स्ट इंट क्या करेगा, इंटीजर इनपुट लेने में हमारी मदद करेगा। मतलब स्कैनर डॉट नेक्स्ट इंट हमें एक वैल्यू इंटीजर की इनपुट कराने में मदद करेगा और साइज में ये साइज वाली वैल्यू के अंदर डाल देगा। जितनी वैल्यू आएगी यूज़र से उतने साइज़ का एरे हमारा बन जाएगा। सपोज यूज़र ने एंटर किया 10 तो 10 साइज़ का एरे बन जाएगा। यूज़र ने एंटर किया 50 तो 50 साइज़ का एरे बन जाएगा। वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग कि जब आपने स्कैनर यूज़ किया ना, सजेस्ट किया तो मैंने एंटर कर दिया था, तो आप देखोगे ऊपर इंपोर्ट हो चुका है Java dot util dot scanner. इसका सिंपल सा मतलब होता है स्कैनर क्लास, स्कैनर लाइब्रेरी जो है, स्कैनर क्लास है वो किसी और पैकेज के अंदर है, उस पैकेज को इंपोर्ट करेंगे हम लोग। सबसे पहले उस क्लास को इंपोर्ट करेंगे तो लिखेंगे जावा डॉट यूटिल, क्योंकि ये यूटिल के अंदर है, एंड then scanner class का नाम। अगर आपको स्कैनर या यूटिल के अंदर सारी क्लासेस चाहिए तो आप यहाँ पे स्टार भी लगा सकते थे, स्कैनर की जगह आप you can put the star here, ठीक है। बट अभी हमें तो स्कैनर चाहिए तो हम स्कैनर। तो कोई भी क्लासेस जो डायरेक्टली आपके फोल्डर के अंदर नहीं है, किसी दूसरे पैकेज के अंदर है, जावा का रूल है कि सिंपल आपको पहले इंपोर्ट करना है then use करना है। चलो भाई इतनी कहानी समझ गए। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमारे यहाँ पे ये हो गया एरे, ये हो गया डिफाइनिंग एरे एंड इनिशियलाइजिंग, इनिशियलाइजिंग हमने इनिशियलाइज तो कर दिया, बट हमने पिछले वीडियो के अंदर क्या सीखा था कि जब भी हम ऐसा सिंटेक्स लिखते हैं तो जो एरे बनती है उसके अंदर डिफॉल्ट वैल्यूज आ जाती हैं, क्योंकि एक्चुअल वैल्यू हमने डाली नहीं, तो हमें एक लूप और लगाना पड़ेगा जिसके अंदर एक्चुअल वैल्यू डालनी होगी। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, एक प्रिंट मैसेज दूंगा, लिखूंगा enter the values, enter the array value one by one. आप एक एक करके एरे की वैल्यू डालिए और मैं क्या करूँगा, मैं चलूँगा एक आई का लूप और लगाऊंगा, I is less than size, size हमें पता है आई प्लस प्लस, और हम लोग ठीक है, ज़ीरो से चलेंगे और हम एक एक वैल्यू उठाएंगे। उठाने के लिए हम स्कैनर यूज़ करेंगे डॉट नेक्स्ट इंट, और ये जो वैल्यू आई है गाइस हमारे पास, इस वैल्यू को हम अपने एरे में डालते जाएंगे पर्टिकुलर पोजीशन पे। तो पोजीशन कैसे, कैसे पता चलेगी? हम कहेंगे इस एरे के आईथ पे, मतलब जिस आई की जो वैल्यू होगी उसी पोजीशन पे आएगी। आई की वैल्यू जीरो है तो ये वैल्यू जीरो पोजीशन पे आ जाएगी, आई की वैल्यू अगर वन है तो ये वैल्यू फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगी, आई की वैल्यू अगर टू है तो ये सेकंड पोजीशन पे वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, यस, तो ये हो गया हमारा काम। अब हम अगर लूप चलाते हैं, सो लेट्स सी लूप क्या, अब हम प्रोग्राम ही चलाते हैं, कंपाइल करेंगे एंड रन करेंगे। यस, अब ये पूछा है enter the size of the array. Suppose मैं कहता हूँ पाँच हमारे एरे का साइज है। अब मैं पाँच एलिमेंट डालने में कहूँगा दस ग्यारह छः अठहत्तर बाईस। ओके, सो आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारे एरे के एलिमेंट्स थे and largest value seventy five, seventy eight. अगर हम यहाँ पे इस बार साइज टेन डाल दें तो हमें दस एलिमेंट डालने पड़ेंगे, दस एलिमेंट, एंड आप देखोगे फोर सिक्स फोर फाइव हमारी लार्जेस्ट एलिमेंट है। तो इस तरह से हम इंप्लीमेंट करेंगे लार्जेस्ट एलिमेंट। मैं रिकमेंड करूंगा हमेशा कि आप क्या यूज़ करिए भाई, आप हमेशा फंक्शंस या फिर मेथड बना के काम करिए सो that आप अपने लॉजिक को रीयूज़ कर सको कहीं भी। ये रहा पहला क्वेश्चन एंड अब आपको बताना है इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। तो वीडियो को पॉज करिए, बताइए कि ये जो हमने प्रोग्रामिंग की है इस वाले एल्गोरिथम की, जो आपने एल्गोरिथम लिखी उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। पॉज करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। ओके, सो आई थिंक आपने बता दिया होगा वीडियो को पॉज करके। मैं बताता हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ इसी फंक्शन की पूछ रहा हूँ, बस ये मेन मेथड की पूछ नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे नहीं पूछ रहा हूँ, मैं सिर्फ इसी फंक्शन की पूछ रहा हूँ। यस, जो आपने फाइंड लार्जेस्ट एलिमेंट एल्गोरिथम लिखा उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। अब देखो ये है एरे, और जैसे एरे के साइज़ बढ़ेगी तो एरे के साइज़ पे डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है ये वाला लूप, समझ गए। एरे के साइज जैसे बढ़ेगी एरे के साइज पे डिपेंड कर रहा है ये वाला लूप, that means ये लूप भी उतने टाइम्स बढ़ेगा, ठीक है। एन अगर एरे के साइज एन है तो एन तक लूप चल रहा है, एरे के साइज एन स्क्वायर होगी तो एन स्क्वायर तक लूप चलेगा। That means ये लूप की वजह से इस पूरे एल्गोरिथम की कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी big O of N, linear, linear time complexity होगी इसकी, linear big O of N होगी। समझ गए किस लिए? बाकी इस स्टेटमेंट तो एक ही बार हमेशा चलेगा तो कांस्टेंट टाइम होगी, इस स्टेटमेंट भी एक ही बार चलेगा कांस्टेंट टाइम होगी, बस सारा खेल इस लूप का है। अगर लूप के अंदर लूप होता तब तो भैया एन स्क्वायर हो गई होती, ठीक है। तो इस तरह से आई थिंक हम लोगों ने कॉम्प्लेक्सिटी भी यहाँ पे देख ली। ये जो आपने सॉल्यूशन दिया है ये big O of N times में ये सॉल्यूशन आपका काम करेगा। This is a complexity. So I think analyse भी कर लिया। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो यार, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि है रिवर्स एन एरे। हमारे पास एक एरे होगा एंड उसे हमें रिवर्स करके प्रिंट करना होगा। इसके बहुत सारे अप्रोचेस हो सकते हैं। मैं कौन सा अप्रोच बता रहा हूँ, देखो मैं कई सारे अप्रोच बताऊंगा, आप लोग खुद से भी कुछ अप्रोच करिएगा, कुछ मैं आपको कराऊंगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल सबसे पहले समझिए, ये हमारे पास एक एरे है 90, 80, 10, 20, 50 एंड 75, जो हमने ऊपर लिया था वही सेम एरे है। एंड आउटपुट में हमें ये चाहिए 75 जो है आप देखोगे यहाँ पे 75 यहाँ पहले एलिमेंट पे आ गया। फिर 50 अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 50 आ चुका है हमारे पास सेकंड पे। फिर 20 देखोगे तो 20 आ चुका है यहाँ पे थर्ड पे। फिर 10 आ चुका है आई थिंक 20 के बाद 10 ये रहा, ठीक है। एंड फिर 80 आ चुका है आपका यहाँ पे। इतना समझ गए, ठीक है। आई थिंक इसको लिखने की जरूरत नहीं, आप समझ जाओगे। यस, तो इसको हमें हमने रिवर्स कर दिया सारे एलिमेंट्स को जो बाद में आ रहे थे वो पहले कर दिए। अब इसके गाइस बहुत सारे अप्रोचेस हैं। सबसे पहले हमें इंडेक्सिंग पता है। इंडेक्सिंग मीन्स कि हमें ये पता है कि कौन सा एलिमेंट कहाँ पे है। जैसे फॉर एग्जांपल ये एलिमेंट ज़ीरो पे है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये एलिमेंट ज़ीरो पे है, वन पे है, टू पे है, थ्री पे है, फोर पे है, फाइव है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम एक लूप उल्टा चला दें, मतलब हम यहाँ से शुरू करेंगे लूप को और यहाँ तक आए। इस तरह ना चला के हम लूप को इस तरह चला दें। तो पहले एलिमेंट आए प्रिंट कर दें, फिर ये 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 आए फिर प्रिंट कर दें, ये आए फिर प्रिंट कर दें, मतलब ऐसा करके हम लूप चला दें फिर प्रिंट कर दें। एक अप्रोच ये है। एक अप्रोच हम क्या करें, हम लोग क्या कर सकते हैं, एक अप्रोच ये है। दूसरे अप्रोच में हम लोग सिंपल, हम लोग जितनी साइज है उस उसकी हाफ लूप जो चलाएंगे उसका आधा ही लूप जाएगा। मतलब अगर इसके पास एक दो तीन चार पाँच छः एलिमेंट है तो हमारा जो लूप चलेगा वो तीन तक ही चलेगा, यहाँ तक चलेगा। और हम क्या करेंगे, हम स्वैपिंग करेंगे इसमें, हम इस एलिमेंट को उठा के लास्ट में डालेंगे और इस एलिमेंट उठा को उठा के पहले पे डालेंगे, ठीक है। That means यहाँ पे आ जाएगा हमारा 90 और यहाँ पे आ जाएगा हमारा 75। तो और यही तो होना था, पहला एलिमेंट लास्ट में आना था और लास्ट वाला पहले पे आना था। फिर इस एलिमेंट को अगेन उठा के सेकंड लास्ट से स्वैप करेंगे और सेकंड लास्ट को उठा के इससे स्वैप करेंगे, मतलब ऑब्वियसली बात है सेकंड लास्ट को और सेकंड को स्वैप कर देंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा फिफ्टी और यहाँ पे आ जाएगा हमारा एट्टी, ठीक है। एंड फिर थर्ड लास्ट को थर्ड से स्वैप कर देंगे। तो आपकी जो एरे बनेगी सेम वही बनेगी, क्योंकि एलिमेंट्स को हमने स्वैप कर दिया। तो दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए। आप ये भी कर सकते हो कि आप एक उल्टा लूप चला दो एंड एक आप आधा जितने साइज है उसके हाफ लूप चलाओ और हाफ लूप में आप क्या करो, स्वैपिंग करो, लास्ट वाले को फर्स्ट से, सेकंड लास्ट वाले को सेकंड से, थर्ड लास्ट वाले को थर्ड से, फोर्थ लास्ट से को फोर्थ से, ऐसा करके स्वैप करते जाओगे तो जब आप बीच में पहुंचोगे तो आपकी एरे रिवर्स हो जाएगी। दोनों अप्रोचेस मैं आपको बता दूंगा। ओके, सो हम लोग फटाफट इसको कंप्लीट करते हैं। ये बहुत आसान सवाल था। यहाँ पे आ जाते हैं, लेट्स कम here and हम क्या करते हैं, एक नई फाइल बनाते हैं और रिवर्स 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 एरे और डॉट जावा। और हम क्या करेंगे, हम गाइस मेन मेथड हम सेम ले लेंगे, इसी का मेन मेथड उठा लो, क्योंकि बार बार हम यहाँ पे ये जो इनपुट एलिमेंट्स है इसको हम लोग सेम ले लेते हैं। यस यस यस, ये हमने ले लिया scanner and size and data हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ पे हमें लॉजिक लिखना है, कहाँ पे हमें लॉजिक लिखना है, यहाँ पे लॉजिक लिखना है। तो हम सिंपली वही काम करेंगे, हम यहाँ पे एक एरे बना लेंगे, पब्लिक वॉइड या पब्लिक स्टैटिक वॉइड प्रिंट या रिवर्स एरे, रिवर्स एरे, ठीक है। और रिवर्स एरे में मैं यहाँ पे इनपुट ले लूँगा, क्या मैं यहाँ पे इनपुट एक एरे ले लूँगा ऑफ इंटीजर टाइप, ठीक है। अब बात यहाँ पे समझिएगा, सेम जैसे आपने यहाँ पे ले रखा था, ये देखो आपने यहाँ पे लिखा था इंटीजर टाइप के एक एरे आपने ले रखा था, सेम हमने यहाँ पे इंटीजर टाइप के एक एरे ले रखा है, जो कि I think, I think yes, आपको ऐसा नहीं लिखना है, ठीक है, आपको लिखना है पहले integer then variable and then simple, ठीक है, परफेक्ट। एंड इसको हमें क्लास के अंदर ही रखना है क्योंकि जावा मेथड सारे क्लास के अंदर आते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, इस एरे को हम लोग रिवर्स करेंगे, बट यहाँ पे मेथड जो कॉल करेंगे वो हम लोग अब कॉल करेंगे रिवर्स एरे का, और एरे अपना पास कर देंगे, यहाँ पे एरे अपना पास कर देंगे। अब एक्चुअली हमें इस एरे को रिवर्स करना है। एक चीज़ और बता दूँ, एरे यूज़ करता है कॉल बाय रेफरेंस का, मतलब जो एरे आपने पास किया उसका रेफरेंस यहाँ पास हुआ, मतलब अगर यहाँ पे हम इस एरे को रिवर्स कर दें तो हमें जो आपने एरे पास किया वो भी रिवर्स्ड हो जाएगी, ठीक है। मतलब हमें कुछ रिटर्न करने की जरूरत नहीं, उसी एरे को रिवर्स कर दें, वो चेंजेस यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर जाएं। मतलब जो, जो आपने यहाँ पे एरे पास की है वही एरे यहाँ पे आई है, उसी का रेफरेंस, और अगर आप एरे सॉर्ट कर देते हो या आप रिवर्स कर देते हो तो वही इसी एरे में चेंजेस हो जाएंगे ए आर आर में, ठीक है। सो सॉर्ट हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रिवर्स करते हैं, सिंपल काम करते हैं हम लोग। अ, अगर आपको प्रिंट करना तो प्रिंट कर दो, अदरवाइज हाफ वाला अगर तरीका यूज़ करना तो हाफ वाला कर सकते हो, मैं कहूँगा ठीक है। हम लोग चलाते हैं लूप एंड यस, आप देखो हम लोगों ने सिंपली क्या किया, हमने एक आई वेरिएबल जीरो से इनिशियलाइज किया और एरे डॉट लेंथ स्लैश या डिवाइडेड बाय जीरो, मतलब हमने एरे के आधी साइज तक का लूप चलाया और आई प्लस प्लस कर दिया। फिर हमने वही काम किया, देखो पहला एलिमेंट उठाया, टेम्परेरी में डाल दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, लास्ट वाले को पहले पे लाएंगे। देखो लास्ट वाला कैसे मिलेगा हमें, लास्ट वाला मिलेगा array of array dot length minus one minus I minus one. तो एरे की लेंथ सपोज पाँच है तो आई अभी जीरो होगा स्टार्टिंग में, तो पाँच माइनस जीरो माइनस वन मतलब फोर्थ इंडेक्स जो कि लास्ट है, तो लास्ट वाला एलिमेंट आ जाएगा हमारे पहले वाले पे, और पहला वाला टेम्प में था और लास्ट वाली जगह पे हमारा पहला वाला चला जाएगा। तो जब आई की वैल्यू वन हो, जीरो होगी तो पहली स्वैपिंग हो जाएगी, लास्ट वाला पहले पे आ जाएगा, मतलब फर्स्ट जीरो पे आ जाएगा। जब आई की वैल्यू वन होगी तो सेकंड वाला सेकंड लास्ट से स्वैप हो जाएगा। ऐसे करके इस एरे के अंदर चेंजेस हो जाएंगे। अब हमें यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं क्योंकि एरे इटसेल्फ के अंदर चेंजेस हो गए, यहाँ पे एरे खुद के अंदर चेंजेस हो गए, और खुद के अगर चेंजेस हो गए तो सिंपल हम क्या कर सकते हैं, इसी एरे को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप प्रिंट करना हो सो let me print, हम यहाँ पे एक फॉर लूप लगा दें, इसी एरे को प्रिंट करते हैं इंटीजर एक्स या वैल्यू यार देखते हैं चेंजेस हुए कि नहीं हुए। और हम यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं अपनी एरे that is a value और सिंगल लाइन में प्रिंट करेंगे तो हम यहाँ पे वैल्यू को हटाएँगे और एक टैब स्पेस मारेंगे। टैब स्पेस मारेंगे, ठीक है? टैब स्पेस का मतलब बीच में स्पेस रहेगा जितना आप टैब की स्पेस देते हो। बस आई थिंक हमारा काम हो गया। Let's compile and run so इस बार कंपाइल रन करेंगे रिवर्स को। जावा से reverse dot reverse array dot Java और रिवर्स एरे साइज़ दे देते हैं चार एंड एलिमेंट दे देते हैं बारह, तेरह, दस फोर्टी फाइव ये देखो रिवर्स में आपको मिला फोर्टी फाइव जो लास्ट में था, फिर टेन ठीक है, जो सेकेंड लास्ट था, फिर थर्टीन फिर ट्वेल्व ये आपका आया हमारा क्या, ये रिवर्स आया। और ये percentage I think percentage tab space से आ रहा है क्या? नहीं नहीं नहीं, इसी से आ रहा होगा आई थिंक ठीक है सो आई थिंक इस तरह से रिवर्स कर सकते हो। अगर आप एक और अप्रोच देखो, जो मैं बता रहा था कि आप उल्टा लूप चला सकते हो तो वो भी कर सकते थे। इसको कमेंट करते हैं लेट्स सी वो वाला अप्रोच भी देख लेते हैं। हम कहेंगे लूप चलाएँगे इस बार आई का, जितनी एरे की लेंथ है माइनस वन एक कम तक चलाएँगे क्योंकि भाई लेंथ मतलब साइज़ होती है। माइनस वन मतलब लास्ट पोजीशन ठीक है, यहाँ चलाएँगे। और जब तक आई बड़ा होता है इक्वल टू ज़ीरो तक, जब तक आई ज़ीरो नहीं होता तब तक लूप चलाएँगे एंड देन आई को माइनस माइनस इस बार करेंगे। यस ठीक है, और हम क्या करेंगे इस बार आई एरे ऑफ़ आई को प्रिंट कर सकते हैं बट एक काम करते हैं, इस बार इस बार कुछ कुछ अतरंगी हो गया। अगर प्रिंट करना तो प्रिंट कर सकते हैं बट हमें इसे स्टोर करना था, इसे स्टोर भी करना था। तो हम लोग हम लोग हम लोग हम लोग हम can we create one more array हमें क्या एरे और बना लेते हैं? Temp is equal to new integer जितनी इसकी साइज़ है उतनी ही बना लेंगे। ठीक है, एक एक्स्ट्रा एरे हमें बनाना पड़ा, जानबूझ के बनाना पड़ा, ठीक है। और हम रिवर्स इसके अंदर स्टोर करेंगे सो लेट्स डू हम चलेंगे और चलेंगे चलेंगे एरे ऑफ़ टेम्प के अंदर, एरे ऑफ़ टेम्प ऑफ़, अब आई लास्ट है ना, तो कहेंगे एरे ऑफ़ टेम्प की जितनी लेंथ है, मतलब इसको ज़ीरो हमें करना ना, ज़ीरो करना है तो हम कहेंगे जितनी लेंथ है, लेंथ जी टी एच, अब सपोज इसकी लेंथ आई पाँच, और हम क्या करेंगे, आई इसको ज़ीरो करना है एक्चुअली, तो हम कहेंगे आई, ठीक है, अब सपोज पाँच माइनस वन आ जाएगा तो हम माइनस वन डालेंगे is equal to array of I, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे होगा गाइस कि आई की वैल्यू स्टार्टिंग में पाँच होगी, मतलब अगर इस एरे की साइज पाँच है तो आई की वैल्यू पाँच होगी या एक कम होगी चार होगी, ठीक है, एक कम होगी चार होगी, आई वैल्यू चार होगी। और हमें यहाँ पे टेम्प ऑफ जीरो पे डालना है, तो हम कहेंगे टेम्प ऑफ लेंथ कितनी होगी, इसकी भी लेंथ पाँच होगी और इसकी भी इसकी चार है, तो पाँच माइनस चार माइनस वन मतलब ज़ीरो आ जाएगा। तो फर्स्ट बार में टेम्प के ज़ीरो पे आ जाएगा एरे ऑफ आई, मतलब एरे का लास्ट एलिमेंट हमारे टेम्प के ज़ीरो पे आ जाएगा। जब आई की वैल्यू वन होगी तो आप देखो यहाँ पे ये पाँच माइनस एक कम हुआ, आई की वैल्यू वन नहीं एक कम हुआ, मतलब पहले चार थी अब तीन, तो पाँच माइनस तीन मतलब दो और माइनस एक मतलब एक। इस बार टेम्प के फर्स्ट पोजीशन पे, फर्स्ट इंडेक्स पे एरे का आ जाएगा यहाँ पे थर्ड एलिमेंट। तो ऐसे करके एक एक एलिमेंट हम उठाते जाएंगे अपने एरे के लास्ट वाले और टेम्प के पहले वाले एलिमेंट में। और ये सब होने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं एरे में असाइन कर दूंगा अपना टेम्प। यस, अभी भी हमारा रिवर्स हो जाएगा क्योंकि हमने हमारी रिवर्स एरे इसके अंदर स्टोर है, बट लास्ट में जब हमारा सब चीज़ रिवर्स हो चुका है तो हमने टेम्प को उठा के एरे में डाल दिया। That means इसका अब ये जो एरे का रेफरेंस था वो दूसरे एरे को पॉइंट करने लगा एंड सेम यहाँ भी चेंजेस हो जाएगा हमारे पास। और let's see, एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो कंपाइल एंड रन। तो हम डालते हैं साइज़ इसकी फिर से चार, वन दो बारह। सो आप देखो, I think I don't think I don't think I don't think हुआ है इस बार, रिवर्स तो नहीं हुआ। हम्म ठीक है, हम्म, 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 रिवर्स नहीं हुआ। या ऐसा ऐसा इसलिए हुआ, हाँ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपने जो वेरिएबल असाइन किया ना, ठीक है, यहाँ पे ये देखो टेम्प को एरे में असाइन किया तो एरे के रेफरेंस तो चेंज हो गया, बट यहाँ ए आर आर का रेफरेंस नहीं चेंज हुआ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, in this case we have to return, हमें रिटर्न करना पड़ेगा, ये it is a mandatory return. हम अपने टेम्प को रिटर्न कर देंगे and in this case we just have to write void की जगह हम लोग यहाँ पे एक एरे रिटर्न करेंगे। यस, अब हमें यहाँ पे सॉर्टेड एरे या जो रिवर्स्ड एरे है वो मिलेगा, तो हम कहेंगे इंटीजर आर ई वी एक एरे मिलेगा and we will use this R E V. तो इस हिसाब से हम लोग काम करेंगे एंड इस बार फिर से हम आउटपुट चेक करेंगे। तो जब आप आउटपुट चेक करोगे तभी आप समझ पाओगे कि ये सही आ रहा है कि गलत आउटपुट आ रहा है। एंड अगेन साइज चार डालते हैं। यस, देखो बारह आ गया, फिर तिरपन आ गया, चौबीस आ गया, फिर बारह आ गया। तो इस, इस हिसाब से हम लोग अपने एरे को रिवर्स कर सकते हैं। ओके, सो मैंने दो दो अप्रोचेस बताए, आप जैसे भी कर सकते हो, इवन इसको और अच्छे और, और अच्छे अप्रोच से कर सकते हो। आप लोग ढूंढिएगा कोई क्या कोई और अच्छा अप्रोच है इसको सॉल्व करने के लिए। एंड हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक चीज़ और बता दूँ, और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, जो आप एरे को रिवर्स कर रहे हो सेम एक ही लूप चल रहा है, that means ये भी एक ही लूप चल रहा है, तो इस पहले वाले स्टेटमेंट की तो भाई कितना भी आप साइज़ बढ़ाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये एक ही बार चलेगा। लूप डिपेंड कर रहा है आपके एरे के लेंथ पे, that means अगर एरे के लेंथ बढ़ेगी तो लूप भी उतनी बार बढ़ेगा। इसका सिंपल सा मतलब है कि ये लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी होगी एंड ये कांस्टेंट, तो कांस्टेंट कांस्टेंट तो हट गई, that means ये वाला फंक्शन भी लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ले रहा है। मतलब इसको भी हमने सॉल्व किया with the help of this big of N, big O of N. तो इसकी भी time complexity big of O of N है, इसको मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो यार एक और बढ़िया सा क्वेश्चन करते हैं, आपके सामने दिख रहा है sum of elements in an array. Array के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, उनका सम करना है। ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, तो आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि कितने जल्दी आपने कर दिया और उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या थी। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, बहुत सी है इसमें, इसमें टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करते हम। हम लोग, हम लोग यहाँ पे लेंगे एक कंटेनर, ठीक है, एक कंटेनर, यस, एक कटोरी ले लेंगे या कटोरा ले लेंगे, आप जो भी बोलते हो कटोरा ले लेंगे। और मैं क्या करूँगा, इसके अंदर बाय डिफॉल्ट इनिशियली जीरो डाल दूंगा क्योंकि मुझे सम करना है। जब आपको ऐड करना होता है तो इनिशियली इस कटोरे के अंदर जीरो डाल दो और पहला एलिमेंट निकालूंगा और इस कटोरे के अंदर जो वैल्यू है उसको जोड़ूंगा, मतलब 90 प्लस ज़ीरो करूंगा और जो रिजल्ट आएगा उसको फिर इसके अंदर अपडेट कर दूंगा, मतलब 90 प्लस ज़ीरो तो 90 होगा, तो इसको 90 बना दूंगा। अब क्या होगा, सेम प्रोसेस रिपीट करूंगा। अब दूसरा एलिमेंट निकालूंगा, इस अट-, 80 को निकालूंगा और फिर वही प्रोसेस रिपीट करूंगा कि इस कटोरी के अंदर जो डेटा है 90 उसको 80 से जोड़ूंगा, 9 8 17, तो यहाँ पे अब हम लोग 170 कर देंगे, समझ गए। फिर ऐसे प्रोसेस को रिपीट करूंगा, फिर 10 निकालूंगा, 10 देखूंगा, 10 को जो इसके अंदर डेटा है उसको, उस दोनों को ऐड करूंगा, फिर इसके अंदर फिर से रिप्लेस कर दूंगा, तो 10 है इसके अंदर, तो ये 180 हो जाएगा, ये कट जाएगा। ऐसा करके नेक्स्ट एलिमेंट निकालेंगे और जो डेटा इस बकेट के अंदर है उसको ऐड करेंगे, देन बकेट को अपडेट कर देंगे। ऐसे करके लास्ट में क्या होगा, जब हमारा डेटा खत्म हो जाएगा एरे का, तो जो बकेट के अंदर जो वैल्यू होगी that is actually actual sum, वो हमारा सम होगा। चलो भाई इसको फटाफट कर लेते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बहुत ईजी था। सो हम यहाँ पे आते हैं, अगेन एक बना लेते हैं sum array dot Java, and मैं क्या करता हूँ मेन मेथड बनाता हूँ और अगेन अपने हाँ इनपुट वाले सेम चीज़ को उठा लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। इससे हमारा इनपुट आ जाएगा स्कैनर से। एंड अब हम लोग यहाँ पे एक फंक्शन बनाएंगे सम एरे के अंदर, पब्लिक स्टैटिक वॉइड, वॉइड की जगह हम इंटीजर लेंगे, एक्चुअली सम रिटर्न कर रहा होगा इंटीजर टाइप की वैल्यू, सम एरे, ठीक है। और मैं एक कटोरा लूँगा, कटोरा is actually a variable that can hold the value, तो हम एक्चुअली सम ज़ीरो ले सकते हो, आप कोई भी चीज़ ले सकते हो, मतलब वेरिएबल का नाम कुछ भी रख सकते हो, Chintu Mintu samosa Pepsi cold drink, जो भी आपको रखना है। अब हम लूप चलाएंगे एक एक एलिमेंट्स को निकालने के लिए। For integer I is equal to zero, I is less than, uh, array dot length, जब तक आई की वैल्यू एरे डॉट लेंथ मतलब साइज से छोटी है, ठीक है, आई को हम प्लस प्लस करेंगे, यस, ठीक है। और ये इंटीजर क्यों लिख गया भाई, फॉर फॉर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, इस कटोरे वाली वैल्यू मतलब जो हमारे बकेट के अंदर वैल्यू थी दैट इज अ सम, उसको ऐड करेंगे अपने एक्चुअल वैल्यू के साथ, एरे के वैल्यू के साथ, आई के साथ, और हम अपडेट कर देंगे एक्चुअली अपने बकेट को, दैट इज सम को ऐड अपडेट कर देंगे। तो मैंने यही काम किया है, आप देखो हल्का सा, यस, आप देखो इसको सम मतलब जो हमारे कंटेनर की वैल्यू थी प्लस जो हमारी एक्चुअल वैल्यू आई है एरे ऑफ आई, ठीक है, मतलब जो आई अभी करंट वैल्यू है उन दोनों को सम किया एंड देन अपने बकेट की वैल्यू मैंने अपडेट कर दी, अप-, अपने बकेट की वैल्यू मैंने क्या कर दी, अपडेट कर दी। Okay, so this is a sum, sum हो गया। अब सम होने के बाद हम रिटर्न कर सकते हैं इस सम को, हियर वी गो। तो बस सम हो गया और ये रिटर्न, ये एरे सम क्या कर देगा, इस सम को एक्चुअल रिटर्न कर देगा, तो आपको डेटा मिल जाएगा जहां से भी आप ये मेथड कॉल करोगे। Let's do that, let's do that. यहाँ पे आ जाते हैं और हम कॉल करते हैं सम एरे और अपना एरे पास कर देते हैं और ये हमें रिटर्न कर देगा एक्चुअल सम, जो कि एक वेरिएबल के अंदर डाल देंगे, हाँ, या आप कोई ले लो, ठीक है, मैंने एरे सम ले लिया। एंड यहाँ पे आउट करेंगे, सम को प्रिंट करेंगे तो लिखेंगे Array sum is equal to and then sum, yes. अब इसको रन करेंगे, ये एरे सम हो जाएगा। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं था, इसीलिए मैंने थोड़ा सा जल्दी से इसको निपटा दिया। Array sum dot Java, array example नहीं, एरे सम, एरे सम था ना, सम एरे, तो मैं कहूँगा Java C sum array dot Java and sum array. आप देखो साइज, तो मैं एक से लेकर पाँच तक का सम निकालता हूँ, वन टू, ओ साइज एक ही आ गई यार, सॉरी, दोबारा से चलो एंटर कर दो, ठीक है, क्लियर कर लो इसको, क्लियर कर लो, ठीक है, हाँ ओके, कंपाइल हो गया, रन करते हैं सम एरे, और साइज डालते हैं पाँच, one two three four five, yes, तो आप देखोगे फिफ्टीन, एक से लेकर पाँच तक का सम फिफ्टीन होता है। इसका एक फॉर्मूला बताया है, N into N plus one by two, I think यही होता है। तो देखो पाँच इंटू सिक्स बाई टू करोगे तो ऑब्वियसली बात आई थिंक पंद्रह ही आएगा, ठीक है, five into six by three, कुछ ऐसा भी आप डायरेक्टली फॉर्म मैथ्स के फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो। सपोज हमारा साइज एक से लेके एन तक का सम था, तो एन हमारा इस केस में फाइव है, तो हम five into N plus one six by two करके तो ये थ्री आ जाएगा और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ये हमारा आउटपुट आएगा। एंड सेम आउटपुट हमें यहाँ से भी मिल रहा है, यहाँ से भी मिल रहा है। इसका सिंपल सा मतलब होता है, अब हम कोई भी नंबर दे सकते हैं यहाँ पे, एरे सपोज फाइव, तो हम यहाँ पे यस, तो हमें ये टू वन एट फोर जो है वो एक्चुअली मिल चुका है यहाँ पे सम। तो ये रहा हमारा तीसरा क्वेश्चन, ये बहुत ईजी था क्वेश्चन, आई होप ये क्वेश्चन आपने खुद से किया होगा। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऐसे अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। आप इनपुट लेना सीखोगे, एरे के एलिमेंट्स को निकालना सीखोगे, प्रोसेस करना सीखोगे, बहुत सारी चीज़ें आप सीखोगे, ओके। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट, चलो भाई अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। एक और बेहतरीन सा क्वेश्चन यहाँ पे आ चुका है, count the occurrence of the element. तो हमारे पास एक एरे दी जाएगी और एक फेवरेट एलिमेंट दिया जाएगा आपको, फेवरेट एलिमेंट कि भैया इस एलिमेंट को काउंट करके बता दो कि हमारे एरे के अंदर ये कितनी बार आया। तो सपोज हमारा टारगेट एलिमेंट है अस्सी, तो आपको इस एरे के अंदर देखना है अस्सी कितनी बार आया। अस्सी अगर चार बार आया तो चार आउटपुट देना, पाँच बार आया तो पाँच आउटपुट देना, छः बार आएगा तो छः छः बार आपको आउटपुट देना, ठीक है। अब आपको सिंपल ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी है, तो मैं रिकमेंड करूँगा फिर से आप वीडियो को पॉज करिए और पॉज करने के बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए एंड कमेंट स्क्रीन में मुझे बताइए कि भैया चौथा वाला क्वेश्चन भी हमने खुद से सॉल्व कर लिया है। मैं बताता हूँ, बहुत सिंपल सी बात है, हम एक एक एलिमेंट्स को निकालेंगे और मैच करेंगे बस। तो इसमें भी हम एक बकेट यूज़ करेंगे, we will put the bucket of the count. तो हम काउंटर की यहाँ पे एक बकेट ले लेंगे और इनिशियली जब आपने काउंट नहीं किया होगा तो बकेट की वैल्यू ज़ीरो होगी। क्या होगी? बकेट की वैल्यू ज़ीरो होगी। और जैसे जैसे हम वैल्यू को निकालते जाएंगे, मैच करते जाएंगे। सपोज आपने नब्बे निकाला, आपने यहाँ पे नब्बे निकाला और आपने क्या किया, इसको इससे मैच किया, अस्सी और नब्बे मैच कर रहा है तो काउंटर को ज़ीरो से हम वन कर देंगे, और मैच नहीं किया तो हम काउंटर को नहीं बढ़ाएंगे। सिंपल लॉजिक यही है, मतलब अगर मैच किया तो बढ़ा देंगे, नहीं मैच किया तो नहीं बढ़ाएंगे। अब जितनी बार मैच किया होगा उतनी बार काउंटर आगे बढ़ा होगा, तो जब लूप खत्म होगा तो हम काउंटर को चेक कर सकते हैं कि कितनी बार मैच हुआ। हाँ, लेट्स do that, practical करते हैं डायरेक्टली। भाई इसमें कुछ कॉन्सेप्ट इतना था ही नहीं, तो लेट्स डू. हम आ जाते हैं यहाँ पे, Count target element, target element dot Java. So इसमें भी मेन मेथड एरे की ज़रूरत पड़ेगी इसमें भी, तो हम लोग क्या करते हैं, सेम एरे का जो इनपुट लॉजिक है वो ले लेते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का इनपुट लॉजिक हम यहाँ पे चिपका देते हैं और बाकी अभी इसको छोड़ देते हैं। तो इनपुट लॉजिक आ गए। एक हमें और चाहिए, हम इनपुट ले लेंगे टारगेट एलिमेंट की हम्म, कौन सा हमें काउंट करना है। तो यहाँ पे इनपुट ले लो आप और टारगेट एलिमेंट। तो हम यहाँ पे एस आउट करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे enter the target element and again हम एक वेरिएबल बनाएंगे target and scanner dot next IO, that means हम यूजर से टारगेट एलिमेंट भी ले लेंगे। अब हमें यहाँ लॉजिक लिखना है फाइंड द टारगेट एलिमेंट, ठीक है, logic to find target element, target element. तो हम लॉजिक, मुझे पता है कि हम अपने काम को आसान करने के लिए या कोड को रीयूज़ करने के लिए हम आदत डाल रहे हैं, भाई आपकी आदत डलवा रहे हैं कि आप डायरेक्टली लॉजिक लिखना मत शुरू कर दो, आप कोड को रीयूजेबल बनाने की कोशिश करो। तो यहाँ पे हम लोग अगेन फंक्शंस बनाएंगे एक, find target element, target element, और हम यहाँ पे एरे देंगे, साथ ही साथ में अपना टारगेट एलिमेंट भी दे देंगे। इस बार हमने दो चीज़ दिया है और ये मुझे रिटर्न करेगा इंडेक्स, इंडेक्स, ठीक है, इंटीजर इंडेक्स की अगर है तो वो किस इंडेक्स पे नहीं है तो माइनस वन रिटर्न करा देंगे, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पे एक एरे बना देते हैं, एक मेथड बनाते हैं that is a find target element. तो हम आ जाते हैं अपने क्लास के अंदर, public static integer target and यहाँ पे हमें मिल जाएगा एक इंटीजर नाम की एरे एंड then यहाँ पे हमें इंटीजर टाइप का एक टारगेट एलिमेंट भी मिल जाएगा। अब हमें ये चेक करना है अपने इस एरे के अंदर इस टारगेट एलिमेंट को। तो सिंपल वही जो लॉजिक हमने किया था, सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेते हैं इंडेक्स। अच्छा ये तो काउंट ही रिटर्न कराना ना, फाइंड थोड़ी ना करना है। फाइंड टारगेट एलिमेंट या काउंट द अकरेंस था, हाँ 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 काउंट द अकरेंस ना, फाइंड, या यहाँ लिखते हैं काउंट, काउंट टारगेट एलिमेंट, और इंडेक्स की ज़रूरत नहीं, फिर तो काउंट की ज़रूरत है, कितनी बार आया तो वो काउंट हम यहाँ ले लेंगे। अगेन नाउ हमें इंडेक्स की ज़रूरत नहीं, कितनी बार आया काउंट वाला वेरिएबल लेंगे, ठीक है। अब हम चेक करेंगे, लूप चलाएंगे कहाँ से, एक एक एलिमेंट निकालेंगे और लूप आई से स्टार्ट होगा ज़ीरो से, देन आई जितनी एरे डॉट लेंथ है वहाँ तक चलेगा, ठीक है। आई को प्लस प्लस करेंगे हम लोग। आप चेक करेंगे इफ अगर जो हमारा टारगेट एलिमेंट है या जो हमारी एलिमेंट एरे से निकल रही है that is actually array of I, क्या ये मैच कर रहा है हमारे टारगेट एलिमेंट से? अगर मैच कर रहा है तो आप सिंपल क्या कर दो, काउंट को प्लस प्लस कर दो, ठीक है। मतलब अगर मैच करेगा तो काउंट इंक्रीज हो जाएगा और पता चल जाएगा कि ये एलिमेंट है, मतलब वही एलिमेंट है, ठीक है। सो हम लास्ट में क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे अपने काउंट को, अपने काउंट को और रिटर्न कर देंगे, एज सिंपल सेट। हो गया काम, हो गई कहानी, कहानी समाप्त। बस अब जितनी बार आया होगा ये टारगेट एलिमेंट उतनी बार ये वाला इफ चलेगा और वो चेक करके बता देगा, काउंटर को प्लस कर देगा। काउंटर को फाइनली हमने रिटर्न करा, दैट मीन्स काउंटर से पता चल जाएगा कितनी बार ये एलिमेंट आया। अ, मैं कहूँगा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। और यहाँ पे एक्चुअली हमारा टारगेट है, ठीक है। एंड कुछ ये एरर दे रहा है, क्या कह रहा है, ये कह रहा है the method is undefined for the type find, अच्छा ओके, हाँ काउंट टारगेट एलिमेंट कर दो इसको, ठीक है, परफेक्ट, यस। अब हम यहाँ पे मैसेज दे सकते हैं हैश आउट, हाँ काउंट या target count, target element count कितनी बार आ चुका है वो हम काउंट की मदद से प्रिंट कर देंगे बस। अब ज़रा इनपुट आके देख देते हैं, जावा सी पहले कंपाइल करते हैं, count target element, count target element and then run करेंगे काउंट टारगेट एलिमेंट। साइज पूछ रहा है, चलो पाँच दबा देते हैं, एरे दे देते हैं, एरे कहूँगा दस बारह नौ पैंतालीस अठहत्तर, पाँच एलिमेंट हो गए। अभी पूछा किस एलिमेंट को टारगेट काउंट करना चाह रहा हूँ, मैं कहूँगा चलो बारह को काउंट कर दो, तो बारह अभी एक बार आया, ठीक है। चलो अब थोड़ा इंक्रीज करते हैं हम लोग, ठीक है, बढ़ाते हैं। मैं कहूँगा इस बार भी मैंने पाँच दिया, बट हम बारह बारह को दो बार डाल दिया, फिर छः छः छः, ठीक है, छः छः मैंने तीन बार डाला। अब मैं काउंट करूँगा सिक्स को, तो आप देखो सिक्स थ्री बार आया। अब ऐसा एलिमेंट डालते हैं जो है ही नहीं, तो सपोज हमने पाँच डाल दिया, कुछ एलिमेंट डाल देते हैं। अब हम डालते हैं नौ को काउंट करेंगे तो नौ जीरो बारह है। तो yes our program is working fine, but in programs के साथ बहुत सारी लिमिटेशंस है। हमेशा जब आप प्रोग्राम्स बनाते हो तो उन प्रोग्राम्स के साथ लिमिटेशन है, इस इन प्रोग्राम्स के साथ भी लिमिटेशन है कि हम यहाँ पे इंटीजर्स यूज़ कर रहे हैं सिर्फ, सो उनकी भी एक रेंज है। अगर आप बड़े नंबर्स के साथ साथ काम करोगे तो वहाँ पे आपको बिग इंटीजर, बिग डेसिमल वगैरह यूज़ करना पड़ेगा। सो लिमिटेड है। आप कभी भी आपको इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चंस मिल रहे हैं या आप कहीं कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग में क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो वहाँ पे देख लो क्या वो बहुत बड़े नंबर के लिए सॉल्व हो रहा है क्वेश्चन कि छोटे नंबर के लिए सॉल्व हो रहा है। ओके, सो ये रहा हमारा क्वेश्चन। अगर मैं बात करूँ इस वाले मेथड की या इस वाले एल्गोरिथम की काउंट टारगेट एलिमेंट की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, इसमें भी सेम वही है, लॉजिक जो है हमारा वो डिपेंड कर रहा है हमारे एरे के इनपुट साइज पे। That means as the size increases, जैसा साइज बढ़ेगी ये लूप भी उसी हिसाब से बढ़ेगा। अगर साइज हमारी सौ है तो सौ बार चलेगा, साइज हज़ार हो जाएगी तो हज़ार बार चलेगा। दैट मीन्स लीनियरली बढ़ेगा ये लूप, एंड इसीलिए कॉम्प्लेक्सिटी हमारी हो जाएगी big O of N, linear, linear complexity, linear time complexity, ठीक है। बाकी ये तो कांस्टेंट टाइम है, कांस्टेंट टाइम है, कांस्टेंट टाइम को हम लोग क्या करते हैं, इग्नोर करते हैं, ये सब हम पिछले वीडियो के अंदर कर चुके हैं। तो अगर हम इसकी सॉल्यूशन की बात करें तो बिग ओ ऑफ एन, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इन सारे प्रोग्राम्स जो मैं बता रहा हूँ या करा रहा हूँ वो कांस्टेंट टाइम पे नहीं हो सकते हैं। अगर आप हो सकते हैं तो आप बताइएगा, ढूंढिएगा, ठीक है। चलो भाई मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो यार अब आ जाते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में हमें क्या कर रहा है, हमें एक एरे दी हुई है and find the second largest element. मतलब हमें इस एरे के अंदर हमें अब फर्स्ट लार्जेस्ट, मतलब जब से सबसे बड़ा नंबर नहीं फाइंड करना है, सेकेंड लार्जेस्ट फाइंड करना है। मतलब सबसे बड़ा तो होना चाहिए बट सबसे बड़े वाले से छोटा होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर इस वाले एरे में हम लोग देखें तो इस वाले एरे में हमारे पास सबसे बड़ा है नाइन्टी, तो ये नाइन्टी जो है it is a largest one, it is a largest one, तो ये हमारा लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट है। बट हमें नाइन्टी आउटपुट में नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमें इससे जो छोटा है बाकियों से जो सबसे बड़ा है, मतलब इससे छोटा अस्सी है शायद, यस, तो इससे छोटा अस्सी है, अस्सी, और बाकियों से सबसे बड़ा है अस्सी, तो इससे लार्जेस्ट छोटा अस्सी है। तो इसको कुछ ऐसा मैं लिख सकता हूँ, let me do यहाँ पे, इससे छोटा है अस्सी बट बाकियों से, ठीक है, रेस्ट ऑफ द एलिमेंट्स से ये बड़ा है। तो हमें जो आउटपुट एग्जैक्टली चाहिए वो आउटपुट हमें चाहिए ये वाला अस्सी। समझ गए मेरी बात? तो कितनी भी बड़ी एरो हो, कि, कितना भी उसका साइज हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, बस हमें चाहिए क्या सेकंड लार्जेस्ट नंबर। अब क्या अप्रोच होने वाला है इसको सॉल्व करने के लिए, हम क्या करेंगे, इस बार हम दो कंटेनर मेंटेन करेंगे, दो कह सकते हो बकेट या दो बाल्टियाँ मेंटेन करेंगे। एक बाल्टी अपने अंदर मेंटेन करेगी लार्जेस्ट नंबर, मतलब दो बाल्टियाँ जो यूज़ करेंगे उसमें जो पहली बाल्टी होगी, ये वाली बाल्टी, ठीक है, बकेट वन बी वन, ये ट्रैक कर रही होगी लार्जेस्ट को, लार्जेस्ट ये ट्रैक कर रही होगी लार्जेस्ट को, और जो दूसरी बकेट होगी वो ट्रैक कर रही होगी सेकंड लार्जेस्ट को, सेकंड लार्जेस्ट बी टू जो होगी वो ट्रैक कर रही होगी सेकंड लार्जेस्ट। अब ये पता कैसे करेंगे, अभी बस ध्यान से देखते जाओ, बताता जाऊंगा। सेकंड लार्जेस्ट, लार्जेस्ट। अब देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, हम क्या करेंगे, देखो हम लोग ऐसा कर सकते हैं, अलग अलग अप्रोचेस हैं, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले वाले एलिमेंट को मान लेता हूँ लार्जेस्ट, सबसे पहले वाले एलिमेंट को लार्जेस्ट मान लो, आ, हम्म, आ, या फिर ऐसा कर सकते हैं, पहले वाले को हम लोग लार्जेस्ट मान लेते हैं, हम्म, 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 और पहले वाले को ही हम लोग सेकंड लार्जेस्ट मान सकते हैं, या फिर सेकंड को सेकंड लार्जेस्ट मान, मान सकते हैं। ये अज्यूम कर रहे हैं हम लोग, सिर्फ अज्यूम कर रहे हैं। चलो इसको मान लेते हैं सेकंड लार्जेस्ट। अब हम लूप चलाएंगे और एक एक एलिमेंट निकाल लेंगे सबसे पहले और चेक करेंगे, ठीक है। मान लो यहाँ पे 90 रख दिया मैंने और यहाँ पे 80 रख दिया। ये इनिशियल कंडीशन है, ये इनिशियल, इनिशियल, ये इनिशियल चीज़ है। इनिशियल मतलब स्टार्टिंग में, जब हमने अभी फाइंड आउट नहीं किया, ये हमने अज्यूम कर लिया, ये हमारा अजम्पशन है, अजम्पशन है, ये हमने अज्यूम कर लिया। इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये है कि हम, हमें कंपेयर करने के लिए दो एलिमेंट्स मिल चुके हैं, एक लार्जेस्ट के अंदर और एक सेकंड लार्जेस्ट के अंदर। अब हम एक एक एलिमेंट निकालेंगे, मतलब हम zero one two three four five, एक लूप चलाएंगे, 0 से चलेगा और वो जाएगा 5 तक। परफेक्ट। 0 पे जाएंगे तो हम पहले 90 निकालेंगे, मतलब एक एलिमेंट हम निकालेंगे 90, ये निकालेंगे और इसको कंपेयर करेंगे दोनों से, इसको कंपेयर करेंगे दोनों से। हम देखेंगे क्या ये नंबर हमारे लार्जेस्ट वाले से बड़ा है, मतलब देखेंगे क्या लार्जेस्ट वाले से बड़ा है, और अगर लार्जेस्ट वाले से भी बड़ा है इसका मतलब ये सबसे बड़ा नंबर है, सेकंड लार्जेस्ट नहीं है। अगर ये जो नंबर है ये निकाला जो हमने 90, या जो एरे ऑफ आई, जो एरे ऑफ आई पे वैल्यू है वो बड़ी है किससे, बड़ी है लार्जेस्ट से। अगर ये कंडीशन होती है, ये कंडीशन अगर ट्रू होती है इन केस, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली बात हमें सबसे बड़ा नंबर मिल गया, सबसे बड़ा, तो हम लार्जेस्ट में, लार्जेस्ट में अपनी वैल्यू असाइन कर देंगे, मतलब हम बड़े को चेंज कर देंगे क्योंकि हमें अब सबसे बड़ा नंबर मिल चुका है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये चीज़ ना हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि ये लार्जेस्ट से बड़ा ना हो, तो हम इसको चेक करेंगे। इफ़ इट इज़ फॉल्स, मतलब अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है पहली वाली कंडीशन, तो हम केस टू पे आएंगे एंड चेक करेंगे कि कहीं ये सेकंड लार्जेस्ट तो, लार्जेस्ट से तो बड़ा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सेकंड लार्जेस्ट से चेक करेंगे कहीं सेकंड लार्जेस्ट से ये नंबर बड़ा तो नहीं है। Array, array of A I, array of I कहीं सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा तो नहीं है, सेकंड लार्जेस्ट। अगर सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा है इसका मतलब लार्ज से तो छोटा है, क्योंकि कंडीशन अभी केस वन में फेल हुई है, और सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा है तो हम रिप्लेस कर देंगे, मतलब इस वाले एरे ऑफ आई को सेकंड लार्जेस्ट वाले बकेट में डाल देंगे, यहाँ पे डाल देंगे। तो दो कंडीशन से बेसिकली हम मैनेज करने वाले हैं। इसका आप, अ, चाहो तो यहाँ पे, अ, देख सकते हो, चार्ट वगैरह फ्लो चार्ट भी बना सकते हो कि सिंपली हमारे पास एक यहाँ पे कंडीशन होगी, यहाँ पे एक कंडीशन होगी, अ, अगर जो हमारा एरे ऑफ आई है वो बड़ा निकल जाता है किससे, हमारे लार्जेस्ट से, लार्जेस्ट से अगर एक कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम इधर जाएंगे, इस तरफ जाएंगे एंड इस तरफ हम क्या करने वाले हैं, एरे या लार्जेस्ट में, लार्जेस्ट, लार्जेस्ट में, लार्जेस्ट में हम लोग डाल देंगे एरे ऑफ आई को। अगर एक कंडीशन नहीं होती तो हम एक और कंडीशन चेक करेंगे, यहाँ पे दूसरी कंडीशन लगाएंगे, अनदर कंडीशन, that means यहाँ पे हम एक और कंडीशन चेक करेंगे। अगर ये नहीं होती तो एल्सिफ में डालेंगे हम लोग, एल्सिफ, एल्सिफ में इस तरफ डालेंगे एक और कंडीशन, एक और कंडीशन डालेंगे। सो लेट मी ड्रॉ, यहाँ पे एक और कंडीशन डालेंगे कि कहीं एरे ऑफ आई जो है वो बड़ा तो सेकंड लार्जेस्ट से तो नहीं है, सेकंड लार्जेस्ट तो नहीं है, सेकंड लार्जेस्ट से तो नहीं है, सेकंड लार्जेस्ट से तो नहीं है। अगर ऐसा है तो हम फिर से जाएंगे और इस केस में हम असाइन कर देंगे, क्या असाइन कर देंगे, second largest, second largest is equal to array of I. तो इस तरह से, इस तरह से हम सारे लूप में ये वाला फ्लो लगाते रहेंगे, लगाते जाएंगे। आ, और ये क्या करेगा, ये, ये काम हमारा करता जाएगा, it will actually do our work. ये लार्जेस्ट को भी ट्रैक करता जाएगा और सेकंड लार्जेस्ट को भी ट्रैक करता जाएगा। आई थिंक आप समझ गए मेरी बात। तो ये एक फ्लो चार्ट है। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकली करते हैं तब आपको समझ में आएगा। तो हम आ जाते हैं अपने कोड के अंदर और यहाँ पे मैं बनाता हूँ एक second largest, second, second large, large dot Java. ठीक है, इनपुट हमें लेने की ज़रूरत पड़ेगी तो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं यहाँ से इनपुट वाला कोड कॉपी कर लेते हैं। लेट मी कॉपी दिस, यहाँ से उठाते हैं, बाकी सबको बंद कर दो। सेकंड लार्ज, मेन मेथड बना लो, पेस्ट कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुका है हमारा कोड और यहाँ पे हमें लिखना है find the second largest number, यहाँ पे लॉजिक लिखना है। तो मैं अगेन क्या करूँगा, यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक वॉइड की जगह नहीं, मैं रिटर्न करूँगा सेकंड लार्जेस्ट, तो इंटीजर और फाइंड सेकंड लार्जेस्ट नंबर और एरे दे दूंगा यहाँ पे। इंटीजर की एरे होगी भाई, एरे एरे, ठीक है, इंटीजर की एरे होगी, परफेक्ट। हाँ ओके, ये गलत, गलत लगा दिया मैंने, इंटीजर की एरे होगी। अब हमें क्या करना है, we have to just find second largest number इस एरे से, इस एरे से हमें सेकंड लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना। तो हम अगेन वही दो वेरिएबल लेंगे, दो बकेट्स लेंगे। सबसे पहले हम लेंगे लार्जेस्ट के लिए, लार्जेस्ट के लिए, और इसके अंदर हम डाल देंगे अपना एरे ऑफ ज़ीरो, ठीक है, और एक इंटीजर लेंगे सेकंड लार्जेस्ट, जिसके अंदर हम डाल देंगे एरे ऑफ वन को, ठीक है। तो हमारे पास दोनों वेरिएबल आ गए। अब हमें चेक करके इनकी वैल्यूज़ को चेंज भी करना है, ठीक है। तो ये हमने अज्यूम कर लिया, अजम्पशन, अजम्पशन, ये हमने अजम्पशन मान लिया। तो अब हम चलते हैं loop for integer I equal to zero से चलेंगे, फर्स्ट, फर्स्ट एलिमेंट से चलेंगे, और I is less than, less than array of length, और आई को प्लस प्लस करेंगे। That means हम ज़ीरो से लेके लास्ट एलिमेंट तक जाएंगे और एक एक एलिमेंट निकालेंगे। बट हम यहाँ पे इफ लगाएंगे कि अगर हमारा लार्जेस्ट से बड़ा हो गया तो हम क्या करेंगे, <laughs> ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग यार, क्योंकि लार्ज, हाँ एक इफ से भी काम हो सकता है हमारा, एक इफ से काम हो सकता है, एक इफ से भी तो काम हो सकता है। अगर लार्जेस्ट से बड़ा हो गया that means कि जो नंबर मिला है एरे ऑफ फाइव हमारा लार्जेस्ट है, लेकिन जो लार्जेस्ट के अंदर है वो हमारा सेकंड लार्जेस्ट हो जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। अदरवाइज ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हम एल्स if से काम चला सकते हैं। तो हम एक लगाएंगे यहाँ, लिखेंगे largest is equal to array of I, else if, और एल्स if में हम यूज़ करेंगे अगर यस, ठीक है, एल्स if में हम यूज़ करेंगे एरे ऑफ आई अगर सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा हो, साथ ही साथ में वो लार्जेस्ट के अंदर ना हो या लार्जेस्ट ना हो, ठीक है। सो ये कंडीशन भी मैच करेंगे भाई, ऑब्वियसली बात सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा है तो लार्जेस्ट भी तो होगा, तो वो सेकंड लार्जेस्ट से बड़ा हो बट लार्जेस्ट ना हो, ये कंडीशन मैं यहाँ लगा दिया। इन केस में हम second largest is equal to array of I कर देंगे, यस। तो अब कंडीशन ये लूप चलता जाएगा और लार्जेस्ट और सेकंड लार्जेस्ट में हमारी वैल्यू ट्रैक होती जाएगी। अभी एक ड्राई रन भी करके मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। सो आप देखो इतना होने के बाद जब लूप खत्म हो जाएगा तो हमारे पास लार्जेस्ट में लार्जेस्ट आ जाएगा, सेकंड लार्जेस्ट में लार्ज, अ, सेकंड लार्जेस्ट में सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू आ जाएगी। तो हम रिटर्न कर देंगे सेकंड लार्जेस्ट, सिंपल। अब इसको यूज़ करते हैं, फाइंड सेकंड लार्जेस्ट को कॉल करते हैं यहाँ पे। So let's do that, find second largest और अपनी एरे पास कर देते हैं। It will return the, sorry, it will return the variable second largest value हमें मिल जाएगी और हम एस आउट कर देंगे क्या, second largest, second largest value, और हम यहाँ पे सेकंड लार्जेस्ट नंबर को सेव कर देंगे। और लेट्स रन, देखते हैं भाई, हम रन करते हैं Java C second largest dot Java, Java second largest, ठीक है। अब साइज़ में मैं पाँच डाल दे रहा हूँ और यहाँ पे कुछ रैंडम नाम, रैंडम वैल्यू डाल दे रहा हूँ, ठीक है। So second largest I think बयालीस है, देखते हैं। लार्जेस्ट हमारा एट्टी सेवन और यस सेकंड लार्जेस्ट हमारा बयालीस है। लेट मी चेक मोर, तो हम ठीक है रन कर लो, हम्म, डाल दो पाँच ही डाल दो, one two three four five. तो सेकंड लार्जेस्ट टू आ रहा है, why it's possible? Second largest value दो क्यों आ रही है जबकि हमारे पास चार आनी चाहिए थी? हम्म, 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 चार आनी चाहिए तो दो क्यों आ रही है? आई थिंक कुछ प्रॉब्लम हो गई है। और let's recheck the logic, logic को एक बार दोबारा से चेक करो। आई प्लस प्लस, ठीक है, अगर लार्जेस्ट से बड़ी है वैल्यू तो लार्जेस्ट के अंदर आ जाइए, बट एल्स इफ अगर लार्जेस्ट से बड़ी नहीं है तो चेक करेंगे कि सेकंड लार्जेस्ट से बड़ी है, ठीक है। साथ ही साथ में एरे ऑफ आई वाली वैल्यू लार्जेस्ट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देनी होगी हमें, बस एक चीज़, जब हम लार्जेस्ट की वैल्यू यहाँ पे चेंज कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे ध्यान ही देना होगा कि अगर हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू कोई नहीं मिल गई तो जो लार्जेस्ट है वो बन जाएगी हमारी सेकंड लार्जेस्ट। तो हम यहाँ पे सेकंड लार्जेस्ट को बना देंगे यस लार्जेस्ट। ओके, सो हम लोगों ने यहाँ पे गड़बड़ किया था कि ये वाली वैल्यू, ये वाली जो लाइन है हम लोग को ऊपर लिखनी है, आ, क्योंकि लार्जेस्ट वैल्यू पहले हमें सेकंड लार्जेस्ट में डाल देनी है, उसके बाद हम लोग को लार्जेस्ट वैल्यू चेंज करनी है। अगर हम ये वाली लाइन नीचे लिखेंगे तो लार्जेस्ट वैल्यू जो चेंज हो गई है वही वैल्यू सेकंड लार्जेस्ट में भी चली आएगी। सो ये इंपॉर्टेंट है कि this line, this line, this line must be, must be before, before, before this line, before the second, before this line, this line, ठीक है। ऐसा किसी, ऐसा इसीलिए है क्योंकि लार्जेस्ट वैल्यू को हम पहले सेकंड लार्जेस्ट में डाल देंगे, देन हम लार्जेस्ट वैल्यू को चेंज करेंगे। अदरवाइज ये वैल्यू अगर आप नीचे लिखोगे तो लार्जेस्ट वैल्यू पहले चेंज हो जाएगी, फिर आप सेकंड लार्जेस्ट में डालोगे तो प्रॉब्लम ये हो जाएगी कि लार्जेस्ट वैल्यू जो आपने डाल अभी नई नहीं आई वही सेकंड लार्जेस्ट में भी चली जाएगी। सो ये लॉजिक में चेंज था। फिर हम अगर रन करते हैं सो आई थिंक अब हमारा आउटपुट परफेक्ट आएगा। सपोज हमने फाइव डाल दिया, one two three four five, yes largest second largest value four आ जाएगी। अब आप कोई भी और यहाँ पे इनपुट दे करके और टेस्ट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम रन करते हैं कुछ सपोज दस एंड कुछ रैंडम वैल्यू डाल देते हैं, कुछ रैंडम नंबर्स मैं डाल दे रहा हूँ। तो सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू जो मिली है वो fourteen fifty two thirty five I think ये वाली सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू है। तो सबसे लार्जेस्ट वैल्यू हमारी आई थिंक ये वाली थी, ठीक है, लार्जेस्ट वैल्यू ये वाली थी। और यस आई थिंक ये छः डिजिट का है भी, ये छः, हाँ ठीक है, ये लार्जेस्ट वैल्यू है, ये हमारी सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू, बाकी तो सब छोटी छोटी वैल्यूज। तो इस तरह से आप लॉजिक को चेंज करोगे तो यहाँ भी जो लॉजिक आपने समझा, ठीक है, ये वाला लॉजिक, इसमें भी यही है कि जब आप लार्जेस्ट चेक कर रहे हो कि जो आपको एलिमेंट मिल रहा है वो लार्ज से ज़्यादा है, तो लार्जेस्ट तो आपने बना दिया, बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है, लार्जेस्ट बनाने से पहले जो लार्जेस्ट में है वो एक्चुअली हम सेकेंड लार्जेस्ट में डाल देंगे, ठीक है। तो आप जब ऐसे ही इंप्लीमेंट करते हो लॉजिक्स, तो आपको थोड़े थोड़ी लॉजिक्स में गलतियाँ होती हैं, वो आप सीखते जाते हो जैसे जैसे आप इसको इंप्लीमेंट करते जाते हो। आई थिंक आपको समझ में आ गया। सो नेक्स्ट हम लोग Sixth Question करते हैं। अब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस को उठाएंगे, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ठीक है, थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन को उठाते हैं। चलो यार अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और हमारे पास इस वाले क्वेश्चन में क्या करना है, हमारे पास एक एरे दिया है और उसको चेक करना है कि एरे सॉर्टेड है कि नहीं सॉर्टेड है। सॉर्टेड अगर आपको नहीं पता तो बता दूं कि ये ऑर्डर में है, असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर। अगर आपको असेंडिंग चेक करना है तो उस हिसाब से थोड़ा सा चेंज होगा, अदरवाइज अगर आपको डिसेंडिंग चेक करना है तो उस हिसाब से थोड़ा सा चेंज होगा। असेंडिंग का मतलब होता है छोटे से बड़ा, डिसेंडिंग का मतलब होता है बड़े से छोटा। तो जैसे ये हमारे पास एरे है एंड इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स हमने डाले, यूज़र से ले लेंगे जैसे हमने सीखा है वैसे ही हम यूज़र से ले लेंगे। अब इसमें मैंने डाल दिया दस, बीस, तीस, चालीस, पचास एंड पिछहत्तर। इनका ऑर्डर अगर चेक करें तो दस सबसे छोटा है, फिर बीस उससे बड़ा, तीस उससे बड़ा, चालीस उससे बड़ा, पचास उससे बड़ा, पचहत्तर उससे बड़ा। That means ये एरे सॉर्टेड है असेंडिंग ऑर्डर में। अगर बड़े से छोटा होता है that means descending order में सॉर्टेड है। तो हमें यही चेक करना है कोई एरे है तो वो सॉर्टेड है कि नहीं सॉर्टेड है। अगर सॉर्टेड है तो ट्रू देना है कि दिस एरे सॉर्टेड, अगर सॉर्टेड नहीं है तो हमें उसके फॉल्स आउटपुट देना है। बहुत सिंपल सी बात है। हमें इसके अंदर क्या करना है, बस we have to just compare these two elements. हमें इन दोनों को चेक करना है। अगर दूसरा वाला एलिमेंट बड़ा है पहले से दैट मीन्स एरे सॉर्टेड है। फिर इसको इसको चेक करना है, फिर इसको इससे चेक करना है, फिर इसको इससे चेक करना है, फिर इसको इससे चेक करना है एंड फिर इसको इससे चेक करना है। अगर सारे केस में दूसरा एलिमेंट सेकंड वाला बड़ा है दैट मीन्स वो सॉर्टेड है। सिंपल सी बात है। चलो फटाफट इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पे बना लेता हूँ check sorted dot Java and मैं क्या करता हूँ, अगेन हमें एरे तो चाहिए होगी, तो हम आ जाते हैं एरो को इनपुट कराने वाला जो कोड है उसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं चेक सॉर्टेड के अंदर। तो यहाँ पे मेन एंड यस, बाकी इस वाले प्रोग्राम को बंद कर सकते हैं, एरे हमारे पास यहाँ आ जाएगी। फिर हमें यहाँ पे लिखना है checking, yes checking if the array sorted की नहीं, यहाँ पे हमें कोड लिखना है, मेंशन करना है। तो मैं कहूँगा ठीक है, अगर यहाँ पे मेंशन करना है तो हम वही काम करेंगे, हम एक मेथड बनाएंगे, डायरेक्टली कोड यहाँ पे नहीं लिखेंगे, हम रीयूजेबिलिटी को प्रमोट करेंगे और हम कोड को अलग लिखेंगे और यहाँ पे कॉल करेंगे, मेथड बनाएंगे। तो हम लिखेंगे यहाँ पे चेक, चेक सॉर्टेड, एक हम मेथड बनाएंगे जिसके अंदर अपनी एरे पास कर देंगे। It will return a boolean value. तो हम मेथड बनाते हैं पब्लिक स्टैटिक, ये बुलियन रिटर्न कर रहा होगा, नाम होगा इसका चेक सॉर्टेड इंटीजर, array of integer, as simple as that, ठीक है। अब हमें चेक करना है इंटीजर ऑफ एरे, पता नहीं मैं ऐसे क्यों लिख देता हूँ एरे, यस, और हमें यहाँ से रिटर्न करना है एक बुलियन वैल्यू। तो अब हमारे पास एरे है, मुझे चेक करना है कि ये सॉर्टेड है कि नहीं। तो हम सिंपल सा लॉजिक लगाएंगे कि कैसे सॉर्टेड है। हम एक वेरिएबल यूज़ करेंगे बुलियन इज सॉर्टेड, इसकी वैल्यू हम बाय डिफॉल्ट क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे। मतलब पहले हम अज्यूम कर लेंगे कि एरे सॉर्टेड है, we will assume array is sorted, ठीक है, और इसीलिए हमने इसकी वैल्यू ट्रू कर दी। अब अगर मुझे एरे सॉर्टेड है उसकी वैल्यू, या कहीं भी मुझे ऐसा लगा कि एरे सॉर्टेड नहीं है, तो इसकी वैल्यू मैं फॉल्स कर दूंगा। मतलब ये हमें इंडिकेट कर रहा है कि एरे सॉर्टेड है कि नहीं सॉर्टेड है। तो हम एक एक एलिमेंट्स को निकालेंगे, हम लूप चलाएंगे for integer I is equal to zero, I is less than equal to array dot length minus one. अब मैं एक कम तक चलूँगा क्योंकि अगर लास्ट तक जाऊँगा तो दिक्कत हो जाएगी। बताऊँगा क्या, लास्ट तक जाऊँगा तो लास्ट से एक प्लस वाला एलिमेंट नहीं चेक कर पाऊंगा, ठीक है। तो हम इसीलिए एक पहले तक चलेंगे जिससे हम लास्ट के एक बाद वाला एलिमेंट भी चेक कर सकें, ठीक है। एंड then हम आई को प्लस प्लस कर सकेंगे, सिंपल एज सिंपल एज that. अब हम यहाँ पे चेक करेंगे कि भैया इफ अगर हमारा जो एरे ऑफ आई है वो बड़ा है, ठीक है, या छोटा चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। एरे ऑफ आई मतलब array of zero, array of I plus one, array of I plus one से चलो असेंडिंग ऑर्डर में है तो हम कह देंगे छोटा है एरे ऑफ, या उल्टा लगाओ condition, array of I plus one, मतलब एक बाद वाला एलिमेंट अगर बड़ा है एरे ऑफ आई से, that means ठीक है, ठीक है। इसका मतलब हमें इसका उल्टा देखना था, हमें इसका उल्टा देखना था, तो यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया ब्रैकेट, ठीक है, ठीक है। अगर ऐसा है that means ठीक है, आपको शॉर्टेड, इस शॉर्टेड की वैल्यू ट्रू ही रखनी है। बट अगर इसका उल्टा होता है, that means अगर इसका उल्टा होता है तो हमें क्या करनी है, इस शॉर्टेड की वैल्यू उठा के फॉल्स कर देनी, एज सिंपल एज that. और मैंने आपको पहले बता दिया कि भाई अगर इनकेस एक ही स्टेटमेंट है इफ के अंदर तो आप इस चीज़ को हटा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसका मतलब जब लूप ये चला चल जाएगा, पूरा खत्म हो जाएगा, तो इस शॉर्टेड में अगर कहीं फॉल्स मिला इसका मतलब एरे शॉर्टेड नहीं है। लास्ट में हम क्या करेंगे, यहाँ से रिटर्न कर देंगे is sorted, as simple as that. बस ये लॉजिक हमारा बन चुका है। And here we go, I think ये हमें बता देगा कि एरे शॉर्टेड है कि नहीं। एक बार हम चेक करते हैं। सो डायरेक्टली हम लोग, हमें मिल जाएगा यहाँ पे result, that is a boolean check result, boolean check result. और हम ऐसा आउट करेंगे एरे is sorted और नॉट। मैंने यहाँ सिंपली प्रिंट कर दिया एरे is, अगर चेक की वैल्यू ट्रू है तो ब्लैंक आ जाएगी, सॉर्टेड आ जाएगा, अदरवाइज not sorted आ जाएगा, ठीक है। सो let's see, आ जाओ भाई, क्लियर कर लो और रन करो जावा सी चेक सॉर्टेड।
Check sorted, check sorted. तो एरे साइज में पाँच डालता हूँ और इस बार जानबूझ के शॉर्टेड डालता हूँ, तो मैं बीस डाल दूँगा, देन तीस डाल दूँगा, बत्तीस डाल दूँगा, पचपन डाल दूँगा, एट्टी सेवन डाल दूँगा। Array sorted, that means perfectly array sorted है। बट एक हम लोग डाल के देखते हैं जो एरे जिसमें एरे शॉर्टेड ना हो, तो मैंने कहा बीस एंड देन मैंने कहा सॉरी बीस बीस एलिमेंट की एरे आ गई। तो मैं ऐसे रन सॉरी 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 दोबारा से हम लोग ट्राई करते हैं, गलती से दूसरी कीज़ दब गई। तो मैं कहता हूँ चलो इस बार दस दस साइज़ की एरे बनाते हैं एंड एक डाल देते हैं, पाँच डाल देते हैं, फिर एक डाल देते हैं, दो डाल देते हैं, फिर सात डाल देते हैं, पाँच डाल देते हैं, नौ डाल देते हैं, चार डाल देते हैं, तीन डाल देते हैं, छः डाल देते हैं। तो एरे इज नॉट सॉर्टेड क्योंकि मैंने रैंडम वैल्यूज डाल दी थी। तो इस हिसाब से आपको चेक करना है। अगर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर चेक करना था तो आप इस वाले कंडीशन को उल्टा कर देते, ठीक है, क्योंकि डिसेंडिंग ऑर्डर में दूसरा एलिमेंट छोटा होना चाहिए, तो आप इसको बस रिवर्स कर देते, दैट्स इट. अब आपसे अगर कोई पूछता है कि ये जो आपने एल्गोरिथम बनाई है उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, तो सिंपल इसमें कुछ स्टेटमेंट्स हैं। जैसे पहला ये स्टेटमेंट है तो ये कांस्टेंट टाइम ले रहा है, इसको हटा दो। रिटर्न स्टेटमेंट ये भी कांस्टेंट टाइम ले रहा है। आपसे ये भी कोई पूछ सकता है कि कांस्टेंट क्यों ले रहा है टाइम, तो आप ऐसा बता दो कि ये कांस्टेंट इसलिए ले रहा है क्योंकि जब साइज़ ग्रो होगी एरे की तो तब भी ये एक बार ही चलने वाला है स्टेटमेंट, एन बार ही चलेगा, आ, मतलब के कांस्टेंट है के बार ही चलेगा, जितनी भी साइज़ आप बढ़ा लो। इसीलिए लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट लूप है हमारा, it is actually not constant time, ये कांस्टेंट टाइम नहीं है। क्यों? क्योंकि ये डिपेंड कर रहा है हमारे लेंथ के या एरे के लेंथ पे। अगर एरे की लेंथ बहुत बड़ी हुई तो ये लूप भी उतनी बार बढ़ेगा, दैट मीन्स लीनियरली बढ़ेगा, तो इसीलिए लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ये फॉलो कर रहा है। तो इस पूरे एल्गोरिथम की जो हमने बनाई है वो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी है linear, big O of N, big O of N, ठीक है, big O of N, big O of N, as simple sir. तो छः क्वेश्चन हमने प्रॉपरली कर लिए। देखते हैं भाई कुछ और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस लाते हैं क्योंकि हम लोग इजी टू हार्ड पे चल रहे हैं। चलो यार अब हम लोग आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन पे, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं। थोड़ा सा लॉजिक आपको लगाना पड़ेगा, बट हाँ इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, आप कर लोगे। पहले मैं तो कहूँगा कि आप वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई करिए, ठीक है। हमें इस क्वेश्चन के अंदर क्या क्या करना है, हमें मूव करना है जीरोस टू द एंड. हमारे पास एक एरे है, इसमें जितने भी जीरो है उसको लास्ट में मूव करनी है और सारे नॉन जीरो एलिमेंट्स स्टार्टिंग में लाने हैं। मतलब हमें कुछ ऐसा शिफ्टिंग करनी है कि ये दो दो जीरो हैं वो लास्ट में पहुंच जाए। दैट मीन्स हमारे पास बीस आ जाए, देन हमारे पास चालीस आ जाए, देन हमारे पास पचास आ जाए, देन हमारे पास पचहत्तर आ जाए, एंड देन हमारे पास जीरो एंड जीरो लास्ट में आ जाए। ये कुछ एरे हम बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग है, कैसे करेंगे आप सोचिए, ठीक है। एंड इस पूरा सर, इसके इस, इस क्वेश्चन का पूरा सॉल्यूशन करिए एंड देन कमेंट सेक्शन में बताइए कि भाई सातवां क्वेश्चन कर लिया, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, सोचना पड़ेगा हमें। तो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा और मेरा क्या अप्रोच होने वाला है, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा कि लीनियर टाइम में ही हो जाए, मतलब बिग ओ ऑफ एन में ही हो जाए, ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं बढ़ाएंगे, मल्टीपल लूप्स इन नेस्टेड लूप्स नहीं यूज़ करेंगे। कैसे हम क्या करेंगे, मैं कोशिश करूँगा सारे नॉन जीरो एलिमेंट्स को पहले लाने की, सारे नॉन जीरो एलिमेंट्स को पहले लाने की, फिर बाद में जितने जगह बचेंगे उस वहाँ पे जीरो हम पुट कर देंगे, ठीक है। कैसे, फॉर एग्जांपल देखो, इस चीज़ को थोड़ा सा हटा देते, ठीक है। हम मैं कुछ ऐसा स्टार्ट करूँगा, मैं कहूँगा जो एक इंडेक्स एक एलिमेंट ले लूँगा या एक ट्रैकिंग वेरिएबल ले लूँगा, जो ये इंडेक्स, जो ये हमें बताएगा, ये वेरिएबल हमें ये बताएगा कि जो नॉन जीरो एलिमेंट है वो कहाँ पे प्लेस करना है। ठीक है, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल हम एक एक एलिमेंट को निकाल रहे हैं, लेट सपोज हम एक एक एलिमेंट को यहाँ से निकाल रहे हैं, ठीक है। अब अगर वो नॉन एलिमेंट या नॉन जीरो एलिमेंट निकला तो हम उसको कहाँ रखेंगे वो इंडेक्स हमें बताएगा। तो अभी ये जीरो है तो इसको छोड़ देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पे चलेंगे और वहाँ पे हम निकालेंगे दैट इज़ अ ट्वेंटी। अब ये ट्वेंटी आ गया। अब twenty is a non zero element, मतलब हम यहाँ पे एक चेक लगाएंगे कि ये नॉन जीरो एलिमेंट है। तो अब नॉन जीरो एलिमेंट हमें मिल गया, तो अब हमें इस एलिमेंट को कहाँ पे पुट करना है ये हमें कौन बताएगा, ये हमें इंडेक्स बताएगा। तो इंडेक्स मतलब इंडेक्स कह रहा है कि जीरो पे आप इसको पुट कर दीजिए। तो मैं क्या करूंगा, इस एलिमेंट को उठाऊंगा और इस एलिमेंट को उठा के जीरो पोजीशन पे डाल दूंगा, यहाँ पे, यहाँ पे डाल दूंगा, मतलब यहाँ पे आ जाएगा हमारा ट्वेंटी, यहाँ पे आ जाएगा हमारा ट्वेंटी। समझ गए मेरी बात। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस इंडेक्स को मैं जीरो से काट के इसको कर दूंगा, आगे बढ़ा दूंगा वन। That means अब अगर नॉन जीरो एलिमेंट मिलता है so that will go to one first position पे, ठीक है, क्योंकि जीरो हमारा हो चुका है। इंडेक्सिंग तो आपको पता है zero one two three four five सबकी है। फिर हम नेक्स्ट एलिमेंट उठाएंगे तो ये तो जीरो ही है, तो अगर ये जीरो है तो इसको हम कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट हम ये उठाएंगे और ये हमारा फिर से नॉन जीरो एलिमेंट मिला, और जैसे नॉन जीरो एलिमेंट मिला फिर से हम पुट करेंगे कहाँ पे, इस इंडेक्स ऑफ या इंडेक्स वन पे, that means ये यहाँ पे आने वाला है। तो इसको उठाएंगे and we will pick and just put this to this index first पे। तो हम चालीस यहाँ पे डाल देंगे, चालीस यहाँ पे डाल देंगे। नेक्स्ट फिर हम आगे बढ़ेंगे एंड देखेंगे ये भी हमारा नॉन जीरो एलिमेंट है फिफ्टी। एंड अच्छा एक चीज़ और है, चालीस को जब हमने यहाँ पे पुट किया था तो इंडेक्स को हम इंक्रीज भी कर देंगे, दैट इज टू हम यहाँ पे कर देंगे। तो जब नेक्स्ट एलिमेंट मिला फिफ्टी, इसको भी हमें अब कहाँ पे रखना है, टू पे रखना है। तो हम इस फिफ्टी को उठाएंगे और फिफ्टी को उठा के जीरो वन टू यहाँ पे रखेंगे, that means यहाँ पे आ जाएगा हमारा फिफ्टी, फिफ्टी। और इंटरेस्टिंग बात, फिर से हम क्या करेंगे, इंडेक्स को आगे बढ़ा देंगे, दैट मीन्स थ्री कर देंगे। इस केस में हम क्या करेंगे, अब जो नेक्स्ट एलिमेंट आने वाला है वो थ्री पे आने वाला है, तो हम फिर से लास्ट एलिमेंट उठाएंगे, वो भी हमें मिलेगा seventy five, that means non zero element मिला। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको उठा के थ्री पे रख देंगे, कहाँ गया zero one two three, that means यहाँ पे आ जाएगा और फोर्टी पे आई थिंक आ जाएगा ये, हाँ यस ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव फोर्टी पे आ जाएगा, सेवेंटी फाइव फोर्टी पे आ जाएगा, यहाँ पे आ गया। अब क्या हुआ, सारे एलिमेंट्स ट्रवर्स कर चुके, सारे एलिमेंट्स आप निकाल चुके हो, लेकिन अब जो एक्चुअल नॉन जीरो एलिमेंट्स आए वो तीन तक ही आ गए, मतलब जीरो से लेकर तीन तक सारे नॉन जीरो एलिमेंट्स आ चुके हैं। कहाँ से कहाँ तक, सारे एलिमेंट्स यहाँ से लेकर के और जीरो वन टू थ्री यहाँ तक आ चुके हैं। अब जो ये दो बचे हैं यहाँ पे जीरो ही आनी चाहिए क्योंकि आप सारे एलिमेंट पे जा चुके हो। तो हम क्या करेंगे, हम एक लूप चलाएंगे जो कहाँ से स्टार्ट होगा, that will start from I think zero one two और थ्री से स्टार्ट होगा। अच्छा इसको हमने एक बढ़ा भी बढ़ा भी तो दे, सेवेंटी फाइव परसेंट रख के हम इसको एक बढ़ा देंगे। तो हम क्या करेंगे, अब एक लूप चला देंगे जो कि चलेगा इंडेक्स से, और जब तक एरे की लेंथ छोटी होती है तब तक, और हम सिंपली एरे के आई पे ज़ीरो रखते जाएंगे, एरे के आई पे ज़ीरो रखते जाएंगे, बस बाकी जो बचे हैं उस पर उस पर ज़ीरो अपने आप से लूप रख देगा, ये लूप ज़ीरो रख देगा। This is a logic, this is a logic, ये सिंपल सा लॉजिक है। अप्रोच यही है कि सबसे पहले हम नॉन जीरो एलिमेंट्स को पहले लाएंगे एक ट्रैकिंग वेरिएबल की हेल्प से। वो हमें ये बताएगा कि नॉन जीरो एलिमेंट्स को कहाँ पे रखना है, वो ट्रैक करता जाएगा, बताता जाएगा। लेट्स इंप्लीमेंट दिस. हम यहाँ पे आते हैं एंड एक बना लेते हैं, move move zero zero to last dot Java, ठीक है। एंड मेन मेथड बना लेते हैं और एरे तो हमें देनी ही देनी है, तो एरे इनपुट ले लेते हैं कहीं से भी, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक कोड को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हम क्या करेंगे, next I will just call one method move zero to last और एरे अपना पास कर देंगे। अब क्योंकि इसी एरे में चेंजेस हो जाएंगे तो हमें कुछ रिटर्न करने की जरूरत नहीं होगी यहाँ पे, बस हम मेथड बना लेते हैं public public static void move array to last और एरे हमें यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, परफेक्ट। अब हम यहाँ पे लिखना है तो हम एग्जैक्टली वही कोड लिखेंगे। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेंगे इंडेक्स, इंडेक्स ज़ीरो, मतलब नॉन जीरो एलिमेंट को ट्रैक करने के लिए, non non zero element, non zero element कहाँ आएंगे, इसको ट्रैक करने के लिए हम लोग एक वेरिएबल लेंगे int index equal to zero, perfect. अब हम लूप चलाएंगे और loop integer i is equal to zero से चलाएंगे क्योंकि एक वेरिएबल निकालना है, ठीक है। And I is less than array dot length और आई प्लस प्लस, परफेक्ट, ठीक है। अब हमें एक एक एलिमेंट मिलता जाएगा तो हम चेक करेंगे कि कहीं इफ एरे ऑफ आई, जो हमने अभी एलिमेंट निकाला है वो नॉन जीरो है कि नहीं है। अगर नॉन जीरो एलिमेंट है that means array of i is not equal to zero, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एरे के इंडेक्स पे हम लोग पुट कर देंगे अपना element, that means array of i, array of i, और हम सिंपली इंडेक्स को प्लस प्लस कर देंगे। आप एक साथ भी कर सकते थे जैसा ए आई सजेस्ट कर रहा था, ठीक है। सो हमने एरे ऑफ इंडेक्स पे वैल्यू डाल दी और इंडेक्स को प्लस प्लस कर दिया। इससे क्या होगा कि सारे एलिमेंट्स नॉन जीरो वाले पहले आ जाएंगे। जब ये लूप खत्म होगा, दैट मीन्स जब ये लूप खत्म हो रहा होगा या हो गया होगा फॉर लूप, तो हमारे सारे जीरो नॉन जीरो एलिमेंट्स पहले आ गए होंगे और लास्ट वाले कुछ पोजीशंस बची होंगी जिसमें हमें जीरो जीरो फिल करना है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक वाइल का लूप चलाएंगे और कहेंगे जब तक वाइल का लूप तब तक चलता है जब तक इंडेक्स छोटा रहता है एरे डॉट लेंथ से, तब तक ये लूप चलेगा, परफेक्ट। और हम एरे ऑफ इंडेक्स पे जीरो डाल देंगे, एरे ऑफ इंडेक्स पे जीरो डाल देंगे और इंडेक्स को प्लस प्लस कर देंगे। तो ये क्या करेगा, बचे हुए जीरो को ये फिल कर देगा, बचे हुए एलिमेंट्स को जीरो से फिल कर देगा। परफेक्ट, हमारा काम हो जाएगा आई थिंक। और इंडेक्स इस एरे में चेंजेस हो जाएंगे तो हमें कुछ रिटर्न करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। अब हम लोग प्रिंट करके देख सकते हैं। तो प्रिंट करने के लिए मैं फॉर ईच लूप यूज़ करूँगा, प्रिंट the array.
प्रिंट द एरे, तो मैं लिखूंगा फॉर इंटीजर वैल्यू और आप एरे एक एक एलिमेंट्स को आप प्रिंट करिए। तो मैं कहूँगा चलो एरे, ठीक है, हाँ एक एक एलिमेंट प्रिंट करते जाओ, बीच में मैं टैब स्पेस डालूंगा और लास्ट में जब ये लूप खत्म हो जाएगा तो मैं एल एन प्रिंट कर दूंगा, ठीक है, सिंपल सेट। एरे नहीं, वैल्यू को प्रिंट करो भाई, ठीक है। अब आते हैं, रन करते हैं। So let's run Java C move zero to last, Java move zero. तो मैं क्या करता हूँ, कुछ जीरोस डालता हूँ, पहले पाँच या छः साइज़ की एरे बनाता हूँ, कुछ जीरो डाल देता हूँ, एक ज़ीरो मैंने डाल दिया, फिर दो ज़ीरो डाल दिया, फिर मैंने ऐसे डाल दिया, फिर मैं ऐसे डाल दिया, फिर ज़ीरो डाल दिया, और आप देखोगे बारह आ गया, देन पैंतालीस आ गया, देन तेईस आ गया, एंड देन ज़ीरो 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 आ चुका है, ठीक है। आप इस प्रोग्राम को बार बार चेक कर लीजिए, अगर कोई दिक्कत है तो आप बता दीजिए, या फिर गिटहब पे आप वहाँ पे इसको प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रैक्टिस करने के बाद कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, कुछ करेक्शन है कुछ भी है तो आप बता सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इंसान हम भी हैं, कुछ गलतियाँ हो सकती हैं लॉजिक लिखने में, ठीक है। सो अगेन मैं ट्राई करूँगा दस और कुछ एलिमेंट डाल दूँगा कुछ, ठीक है। सो आप देखो सारे एलिमेंट्स पहले आ गए एंड ज़ीरो ज़ीरो हमारा लास्ट में आ गया। So this is actually a program. अब आप कहोगे कि सर इसमें कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, तो जो हमने एल्गोरिदम लिखा है ऊपर, ये देखो मूव टू ज़ीरो, इसमें ये वाला जो है वो कांस्टेंट टाइम ले रहा है, ठीक है, ये ओ ऑफ वन लेगा या फिर ओ ऑफ सी बोल सकते हो, तो इसको हम इग्नोर कर सकते हैं। प्लस ये जो है पूरा लूप ये ले रहा होगा हमारा बिग ओ ऑफ एन, क्योंकि लीनियर ले रहा होगा, जैसा जैसे एरे की साइज़ बढ़ेगी वैसे वैसे लूप भी उतनी बार चलेगा, ठीक है। ये लूप भी लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, ये लूप भी लेंथ पे डिपेंड कर रहा है आई थिंक, हाँ ये भी लीनियर ही ले रहा होगा, ठीक है, लीनियर ले रहा होगा क्योंकि ये भी एरे डॉट लेंथ पे डिपेंड कर रहा है। अब बहुत बड़ा होगा, इंडेक्स मान लो सिक्स तक जाता है, तब भी ये डिपेंड तो साइज पे कर रहा है, ठीक है। तो इसकी भी बिग ओ ऑफ एन होगी, हो सकता है कुछ बाई टू बाई थ्री हो, क्योंकि ऑब्वियस बात है तीन बार चले चार बार चले जितनी साइज़ है, ठीक है, वो डिपेंड करेगा कि कितने ज़ीरोज़ हैं, लेकिन डिपेंड तो ये साइज़ पे कर रहा है, लेंथ एरे के साइज़ पे कर रहा है, एरे के लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, तो इसकी भी बिग ओ ऑफ एन हो जाएगी। तो टोटल अगर जोड़ें तो big O of N plus big O big O big O of N, तो two big O of N, और जो कॉन्स्टेंट्स होते हैं उनको हटा देते हैं, मतलब आ, हम टू को भी हटा देंगे, तो फाइनली ये लीनियर टाइम ही ये लेगी, ठीक है। सो अगर आप फाइनल इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जोड़ोगे तो कैसे भी करके ये बिग ओ ऑफ लीनियर या बिग ओ ऑफ एन में ही ये सॉल्व होगी, लीनियर, लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी भी होगी। सो आई थिंक ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में आपको मजा आया होगा और आपको एक अप्रोच मिलेगी कि हाँ ऐसा भी कर सकते हैं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के और भी तरीके हो सकते हैं, आप किसी और तरीके से करते हो तो आप बताइए भाई, क्या कोई कांस्टेंट टाइम में कर सकता है, ये भी मुझे बताइए। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। ओके, आई थिंक हम लोगों ने सात क्वेश्चन किए एंड सातों की प्रैक्टिस मैंने आपको कराई स्टेप बाय स्टेप। अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कुछ और क्वेश्चंस करना। मैं क्वेश्चन को समझा देता हूँ, आप एट नाइन टेन क्वेश्चन करिएगा एंड काफ़ी लंबी वीडियो हो रही है, इसलिए हम थोड़ा सा आपको कुछ टास्क दे रहे हैं कि भाई आप भी करिएगा क्वेश्चंस को।
एंड जो क्वेश्चंस मैंने कराए उनको प्रैक्टिस करिएगा। साथ ही साथ में तीन क्वेश्चन है। सबसे पहला एक है remove remove duplicates from a sorted array. आपके पास एक सॉर्टेड एरे है, उसके अंदर से आपको डुप्लीकेट्स को रिमूव करने। दूसरा फाइंड द मिसिंग नंबर. आपके पास एक एरे है जिसमें एन एक से लेकर एन तक नंबर्स हैं, उसके अंदर कोई एक नंबर कोई मिस है उसको फाइंड करना है। And rotate array by K positions के, इसको आप टू भी मान सकते हो, वन भी मान सकते हो। तो के पोजीशन बेसिकली शिफ्ट करना है। अगर के के की वैल्यू टू है दैट मीन्स दो दो पोजीशन शिफ्ट करने हैं राइट में। तो ये क्वेश्चन है, इनको सॉल्व करिएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है, I know. इनको सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। एंड बाकी प्रैक्टिस करिएगा भाई, इतने एटलीस्ट दस में से सात क्वेश्चंस तो आप कर लीजिए जो मैंने आपको कराए। बाकी तीन क्वेश्चंस असाइनमेंट है आपके लिए, असाइनमेंट को करिए एंड फटाफट कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग क्या करते हैं, कुछ और अच्छे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। इन एरे के ऊपर ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक ए डी टी बनाना होगा, एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप एरे का, जिसके अंदर हमें बेसिक ऑपरेशंस रैप करने होंगे, एक एब्स्ट्रैक्शन करना होगा, जिससे अगर कोई एरे को यूज़ भी करता है तो पर्टिकुलर किसी एरे पे एलिमेंट्स को आसानी से इंसर्ट कर सके, ट्रेवर्स कर सके। वो ऑपरेशंस का एक एडीटी बनाना होगा, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियोस के अंदर बनाते हैं। एंड बाकी ऑपरेशंस जो है वो हम लोग करते हैं। एरे को तगड़े से हम लोग कर लेंगे। अगर आप लोग को टू डी एरे के भी Practice Question चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो, मैं करा दूंगा, एक वीडियो बना दूंगा जिसमें कुछ क्वेश्चंस बता दूंगा। और अगर आपको पूरी शीट चाहिए पचास क्वेश्चन एरे पे तो आप बता दीजिए कमेंट सेक्शन में, उसको भी मैं ऐड कर दूंगा। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और हाँ यार, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए भाई। साथ ही साथ में अगर आपने प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस की तो आप प्लेलिस्ट जरूर एक्सेस करिए, बहुत सारे लोग इसको एक्सेस कर रहे हैं और आपको एक यूजफुल रिजल्ट मिलेगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।